अध्याय 431 राजा राय सिएरा भाग एक। टकराना। बीच में अधिक सफ़ेद छींटों का एक विशाल स्तंभ और इसके साथ कुछ तेज़ी से सोई हुई सौ किरणें घूम गईं। कोई स्पष्ट रूप से देख सकता था कि वह हरा बवंडर पानी से बना था और वह झील के ऊपर एक आकर्षक हरी रोशनी के साथ उभरा। ऐसा लग रहा था कि आसपास का पानी भी खींच गया है और अप्रत्याशित रूप से भावर में बदल गया है। बारहवें रक्षक संत रुके नहीं और उसे ऐसे ही छोड़ दिया, बल्कि एक भयानक फुसफुसाहट छोड़ दी। दो हरी बत्तियाँ हवा में टिमटिमा रही थीं और दो खंजर एक बार फिर लहराए गए, जिससे झील की ओर एक और बवंडर के रूप में हरी चमक पैदा हुई। परिणाम भयावह था। इसके अलावा, चांदी की रोशनी की दर्जनों चमक अचानक चमक उठी, जो चांदी की बिजली की तरह दसवें पवित्र गार्ड की ओर दौड़ रही थी। हरे कंकाल की आँखों में हरे रंग की आत्मा की आग स्पंदित हो गई, और एक तेज गति के साथ वह अपने सबसे करीब चांदी की रोशनी से बच गया। तुरंत उसने इन सिएरा रेस को अपनी हवाई श्रेष्ठता दिखाने के लिए अपने कार्यों का उपयोग किया। गुरुत्वाकर्षण से पूरी तरह से अप्रभावित दिखने पर उसकी हरी आकृति ने हवा में नौ बार पलटियाँ मारी और सौर्य के प्रत्येक हमले से बाल भर की दूरी से बच गई। और इसके अलावा ये केवल तीन मीटर की ऊंचाई पर था। घनी हरी रोशनी के बीच सौ किरणें जो हरे रंग की आकृति का बेतहाशा पीछा कर रही थीं, पहले से ही सौ मीटर से अधिक दूर थीं। हालाँकि भले ही उनकी संख्या उससे अधिक थी और वे इतनी तेज़ी से आगे बढ़े, फिर भी वे दसवें सेंट गार्ड को पकड़ने में असमर्थ थे। गति के मामले में दसवें गार्ड संत बेहद आश्वस्त थे। जब तक वह नौवें चरण के बिजलीघर के भीतर नहीं था जो पूरे क्षेत्र पर नियंत्रण कर सकता था, उसकी गति अपनी अधिकतम पर थी। अपनी अप्रत्याशित चालों के साथ वह कई बार सौरेज के हमलों से कुछ हद तक बचने में कामयाब रहा, जबकि धीरे धीरे वह उनके क्षेत्र से और भी दूर होता गया। ये तीव्र गति से नहीं निकला, बल्कि बड़ी संख्या में सिएरा किरणों को आकर्षित किया। हवा में बहने वाली हवा और अंतरिक्ष आध्यात्मिक ऊर्जा अतुलनीय रूप से प्रचंड थी, दलदल की जहरीली धुंध को फैला रही थी और नष्ट कर रही थी। सिएरा रेयास की किसी भी अशुद्धता से छुटकारा पाने की क्षमता पूरी तरह से सामने आई। जहरीली धुंध उनके सामने शक्तिहीन थी, और हर बार जब उसका घेरा दसवें सेंट गार्ड पर हावी होने वाला था तो वह अंत में हरी बिजली की तरह उससे बच निकला। लास रायस सिएरा क्रोधित थे, ये पहली बार था कि उन्हें इस तरह के उकसावे का सामना करना पड़ा। लेकिन इससे भी अधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि उसका अपराधी उसे घेरने की उसकी सभी कोशिशों से बच गया। धीमी हरी रोशनी एक स्थिर उड़ान में बदल गई, लगातार हमलों से बचने के बाद अंततः सीधी उड़ान भरी। इस समय दसवें सेंट गार्ड की पूरी गति उभरी। उसे अपने और उसका पीछा कर रही सिएरा किरणों के बीच कुछ दूरी बनाने में केवल एक पल लगा। हरी रोशनी के झोंके के साथ वह पलक झपकते ही गायब हो गई। सिएरा रे समूह अभी भी तेज़ी से पीछा कर रहा था, लेकिन वे असहाय थे क्योंकि उन्होंने हरी बत्ती को दूरी हासिल करते देखा। यह आज दोपहर जैसा ही कैसे हो गया? सौ रेस चिल्लाने में असमर्थ थे, लेकिन उनसे फैलने वाली हत्या का इरादा वास्तविक था।
आसपास की लताएँ एक बार फिर उनका शिकार बनी। लगातार तबाही के बाद ये देखते हुए कि वे उस हरे रंग की आकृति का पीछा जारी रखने में असमर्थ थे, उन्होंने अपने निवास स्थान पर लौटने के लिए इस्तीफा दे दिया। उनकी वापसी की गति स्वाभाविक रूप से उतनी तेज नहीं होगी जितनी तब होगी जब वे दुश्मन का पीछा कर रहे थे। कोई देख सकता था कि अधिकांश बहुत कम गति से उड़ रहे थे। लेकिन अचानक कहीं से चमकीले सुनहरे रंग की दो चेनें प्रकट हुई। हवा में वह घना सुनहरा मंच शानदार आतिशबाजी के समान था और बीच में एक आकृति सीधे सिएरा रे समूह के पीछे की ओर जा रही थी। दस मीटर से अधिक लंबी उस आकृति का अनिश्चित स्वरूप था, लेकिन जैसे ही वह प्रकट हुई, उदास दलदल में आसपास की सभी जहरीली गैसें बिखर गईं और केवल अनंत पवित्रता का पवित्र प्रकाश ही रह गया। ऐसा लग रहा था मानो सूर्य इस मृत्युलोक पर उतर आया हो और वहां की सारी गंदगी को धो रहा हो। नीचे उतरी हरी आकृति तेजी से घूम रही थी, मांस की चक्की की तरह सुनहरी रोशनी में कम से कम दर्जनों सौ किरणों को अपनी चपेट में ले रही थी। ये सब बहुत अचानक हुआ। हालांकि सिएरा रेज की आक्रमण शक्ति बहुत बढ़िया थी, लेकिन उनकी धारणा केवल औसत थी। जब उन्हें पता चला कि कुछ गड़बड़ है, तो वे पहले ही उस भीड़ में फंस चुके थे। तुरंत आकाश में प्रकाश का एक विशाल गोला फूटा और आसपास की रोशनी और भी अधिक चमक गई। इसी बीच दो आकृतियां एक साथ किनारे गिरीं, जिससे एक के बाद एक दो धमाके हुए। एक तरफ एक अद्भुत चांदी की चमक थी और दूसरी तरफ एक विशाल ढाल, जिसमें अंतरिक्ष क्रिस्टल के चार बंडल थे। उस हड़ताली चांदी की रोशनी के अंदर ढाल पूरी गति से घूम रही थी, जिससे 10 मीटर व्यास में एक चांदी का सर्पिल निकल रहा था। जैसे ही इसने लौटती हुई सौ किरणों के एक बड़े क्षेत्र पर हमला किया, दूसरी तरफ प्रकाश की चकाचौंध से दहशत फैल गई। भयानक बैंगनी बिजली के साथ मिश्रित चमकदार सुनहरा रंग सिएरा किरणों को कुचलते हुए एक विशाल बिजली के बोल्ट की तरह नीचे उतरा। उस विशाल सुनहरी गेंद को अन्य सौ रेज को कुचलने में, उनकी जीवन ऊर्जा को वैसे ही खत्म करने में केवल एक पल लगा। ठीक इसी समय सामने सिएरा किरणों ने अपनी प्रतिक्रिया दिखाई, चांदी की रोशनी के विस्फोट के साथ पागलों की तरह पलटवार किया। हालांकि इस समय प्रकाश की गेंद जो पहले नीचे गिर रही थी, अंततः लौट रही सिएरा किरणों का स्वागत करते हुए गिर गई। प्रचंड तेज रोशनी मुख्य आधार बन गई और हिंसक आवाजों के बीच जमीन हिल गई, लताएं कांपने लगीं और तीव्र तात्विक विस्फोट की भूकंपीय शक्ति से सौ किरणें सभी दिशाओं में बिखर गईं। इससे एक बहुत ही विशेष स्थिति उत्पन्न हो गई। उस महान गिरते उल्का ने कम से कम तीस सिएरा किरणों को अपनी चपेट में ले लिया, जिससे सिएरा किरणें जिन पर पहले अचानक हमला हुआ था और बचाव के लिए आने वाली एकमात्र सिएरा किरणें दो समूहों में विभाजित हो गईं। उसने दूसरों को बचाने के लिए आ रही चांदी की आकृतियों को निशाना बनाते हुए एक सफल नाकाबंदी की। जैसे ही लॉन्ग हाओचेन प्रकाश की देवी आर्या के साथ पहुंचे, आकाश में एक चांदी की रोशनी बार बार टिमटिमा रही थी। उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा पहले से ही अपने उच्चतम स्तर पर केंद्रित थी, महान स्वर्णिम छाया उनके सबसे बड़े आत्मविश्वास से बनी थी।
उनके हर प्रहार को प्रकाश की देवी के अवतरित होने के फैसले का समर्थन प्राप्त था, जो कल्पना से परे एक भयानक अस्तित्व था। सावधानी से पकड़े जाने पर सौर रेस केवल अपनी सुरक्षा के लिए स्थानिक तत्व पर भरोसा कर सकते थे और अभी भी कर रहे थे और आप सभी शत्रुओं की पहचान करें। इस बार एक नीली और एक लाल आकृति दिखाई दी, जो शक्तिशाली हमलों और महान शक्ति के साथ फूट रही थी। जब सुनहरे सर्पिल में पकड़ी गई सौ किरणों को डाला गया तो वे पहले से ही पूरी तरह से चोटों से ढकी हुई थीं, जिससे वे बेहद आसान लक्ष्य बन गए। अपना पहला हमला जारी करने के बाद सिमाजियान और वांग युवान युवान के पास अभी भी कोई आरक्षण नहीं था, जिससे उनकी पूरी ताकत विस्फोट हो गई। Purple thunder divine fused spiritual stove को प्रकाश की विशाल गेंद के साथ मिलकर चलाया गया था। ये देखते हुए कि सिमाजियान की ताकत कितनी भयानक हो गई थी, जब उसका हथियार प्रतिद्वंद्वी से टकराता था तो वे पूरी तरह से असहाय हो जाते थे, हथियार से टकराते थे जैसे कि उसके द्वारा खींचा गया हो। सौ स्ट्राइप्स ने शक्तिशाली आक्रामक शक्ति का प्रदर्शन किया, लेकिन प्रकाश की विशाल गेंद बहुत जबरदस्त थी। वह पौराणिक स्तर का एक हथियार था, जो तीन कौशलों द्वारा समर्थित था। स्माइट कौशल के सामने वे विरोध करने में असमर्थ हो गए, जबकि प्रकाश की विशाल गेंद को नुकसान पहुंचाना उनके लिए एक असंभव उपलब्धि थी। Purple thunder divine spiritual stove light energy ball का एक आदर्श पूरक था क्योंकि पर्पल थंडर के अंदर फंसा कोई भी व्यक्ति क्षण भर के लिए स्तब्ध हो जाता था। भले ही सौ रेज आठवें चरण के जादुई जानवर थे, प्रकाश की विशाल गेंद को लेना असंभव था, और इसका परिणाम केवल उनके लिए त्रासदी हो सकता था। सिएरा रायस का सबसे भयानक पहलू अभी भी उनका संचार था। एक समूह के रूप में रहने वाले आठवें चरण के जादुई जानवरों के आतंक की मात्रा बहुत अधिक थी, लेकिन व्यक्तिगत रूप से उनका सबसे शक्तिशाली पहलू उनकी आक्रामक शक्ति थी। उनकी रक्षा और तकनीक लगभग न के बराबर थी, और जब उन पर लॉन्ग हाओचेन के समूह के सुविचारित हमलों के साथ घात लगाकर हमला किया गया तो एक दर्जन से अधिक सिएरा रेज को नष्ट होने में केवल थोड़ा समय लगा। हालाँकि येटिंग ने ठीक इसी क्षण उल्का प्रकाश छोड़ा, जिसके परिणामस्वरूप और भी अधिक सौ किरणें नष्ट हो गईं जो उसकी दिशा की ओर बढ़ रही थीं। सोल बाइंडिंग चेन के साथ हुई क्षति को साझा करने से लॉन्ग हाओचेन, सिमा जियान और वा ग युवान युवान सभी सुनहरे रंग में चमक रहे थे। ऐसा नहीं था कि वे वास्तव में सिएरा किरणों से घायल हुए थे, बल्कि यह उनसे टकराने के कारण हुआ था। यदि उन पर सौ रेज का सीधा हमला होता, यहाँ तक कि प्रकाश की देवी की सुरक्षा के साथ भी, लॉन्ग हाओचेन घायल नहीं होते। निकासी, लॉन्ग हाओचेन ने जोर से चिल्लाया, जैसे ही एक सफेद रोशनी ने क्षेत्र को रोशन किया, सौ रेज की लाशों को हवा में खींच लिया। लॉन्ग हाओचेन के समूह ने अपने आध्यात्मिक पंख फैलाए और हवा में ऊंची उड़ान भरी। उनके भागने के दौरान दो संत रक्षक उनके लिए सुविधाजनक ध्यान भटकाने वाले बन गए। जैसे ही लॉन्ग हाओचेन का तीन लोगों का समूह भागने में कामयाब हुआ, वे प्रकाश के दो बोल्ट में बदल गए और शाश्वत मेलोडी में लौट आए।
बिना रुके, लॉन्ग हाओचेन का समूह ऊंचाई पर बने रहने की पूरी कोशिश करते हुए पागलों की तरह भाग गया। ठीक इसी क्षण कुछ परिवर्तन हुआ प्रतीत हुआ, क्योंकि दूसरी ओर की झील उबलने लगी। तुरंत एक मोटी चांदी की रोशनी निकली, जिसकी गति दसवें सेंट गार्ड से भी अधिक थी। जैसे ही वह अपनी दिशा में उड़ने लगा, उसका शरीर बिना किसी निशान के गायब हो गया, पलक झपकते ही सैकड़ों मीटर दूर दिखाई देने लगा। वह था त्वरित टेलीपोर्टेशन। जैसे ही यह चांदी की रोशनी प्रकट हुई, क्लिक की आवाजें आने लगीं, जो पूरे परिवेश में फैल गईं। अगले ही पल, एक के बाद एक कई दरारें दिखाई दी। इससे भी अधिक भयानक, चारों ओर का जहर चांदी में बदल गया, ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो स्थानिक विशेषता आध्यात्मिक ऊर्जा के अलावा कुछ भी नहीं बचा है। लॉन्ग हाओचेन के समूह को जिस सबसे बुरी स्थिति की आशंका थी, वह घटित हो चुकी थी। सिएरा रेस के इस समूह के बीच वास्तव में एक राजा था। लॉन्ग हाओचेन के समूह ने सफलतापूर्वक गुप्त हमला किया था और एक दर्जन से अधिक सिएरा रेस को मार डाला था। हालाँकि उन्होंने इस रेराया सिएरा को परेशान किया, जो अब बदला लेना चाह रही थी। अध्याय 432 राजा राय सिएरा भाग दो। सच है, सौ रेज में उड़ने की क्षमता नहीं थी, लेकिन अपनी स्थानिक टेलीपोर्टेशन क्षमता के उपयोग के साथ सौ रे किंग सीधे मध्य हवा में दिखाई दिया, इससे पहले कि वह अपनी पीठ से बड़ी पूंछ को मारता, ठीक एक तीर की तरह जो दूर से निशाना साध रहा हो। दसवीं सीढ़ी वाला जादुई जानवर पावरहाउस होने के नाते, वह इन दलदलों के शासकों में से एक था, जिसके पास निश्चित रूप से लॉन्ग हाओचेन और अन्य दो के स्थान को अवरुद्ध करने के अपने तरीके थे। और इसके अलावा, लॉन्ग हाओचेन के समूह को अपनी दृष्टि में लाने के लिए उन्हें केवल तीन बार प्रयास करना पड़ा। हालाँकि, ये भी सच है कि उस समय राजा राया सिएरा की चमकदार छवि थम गई थी। अचानक मुड़कर उसने सही दिशा में अपने घर की ओर देखा। इस अचानक रुकने से राजा राया सिएरा का स्वरूप प्रकट हो गया। उनका स्वरूप सामान्य सौरेज के समान था, जो इस संबंध में मछली के करीब थे। उसके सिर पर एक बड़ा सींग था, जिसके दोनों किनारों पर चांदी की रोशनी से चमकता हुआ एक तेज ब्लेड था। इससे निकलने वाली रोशनी का रंग मित्रिल से भी अधिक गहरा और सुनहरे सार से भी अधिक चमकीला था। साथ ही उनके शरीर से निकलने वाली चमक हरे और चांदी के मिश्रण से रंगी हुई थी। इसके पेट से दो प्रकार के पंख लगे हुए थे। इस प्रकार के पंख अभी भी उसे उड़ने की अनुमति देने के लिए पर्याप्त नहीं थे, लेकिन उन्होंने उसे सरकने की अनुमति जरूर दी। एक शक्तिशाली जादुई जानवर होने के नाते जो बाहरी दुनिया के परिवर्तनों के अनुकूल होने के लिए अनगिनत विकासों से गुजरा, सौ रेस के जीन अब पहले जैसे नहीं थे, जिससे ये पता चलता है कि यह सौरे क्यों सरकने में सक्षम होगा। हजारों वर्षों के बाद कौन आश्वस्त हो सकता है कि वह अभी भी पंख पाने में असमर्थ होगी। उसके सींगों के पीछे सिएरा राया राजा की दोनों आंखें नर्म और पतली लग रही थीं, जो एक उदासीपूर्ण अभिव्यक्ति प्रकट कर रही थीं।
उसकी दोनों आँखों पर झुर्रियाँ पड़ गई थीं, जिससे वह हैरान नज़र आ रहा था। अपने स्तर तक पहुँचने पर एक जादुई जानवर के पास काफ़ी बुद्धिमत्ता होगी। लॉन्ग हाओचेन के उकसावे की ओर वह निश्चित रूप से अपने भाइयों की ओर से कार्य कर रहा था, लेकिन जैसे ही वह लॉन्ग हाओचेन के समूह का पीछा करने वाला था, उसे अचानक संकट का बड़ा एहसास हुआ। संकट की यह भावना उस पर नहीं, बल्कि उसकी प्रजाति के निवास स्थान पर थी। फीनिक्स की एक गूंजती चीख हवा में गूंज उठी और एक विशाल नीली लॉन एक क्षितिज पर उड़ान भरी। उनके अस्तित्व के कारण ही राजा राय सिएरा रुक गए थे। अगले ही पल में एक और स्थानिक टेलीपोर्टेशन हुआ, इस बार लॉन्ग हाओचेन के समूह का पीछा करने का लक्ष्य नहीं, बल्कि उसके घर की दिशा में। ये तीनों निश्चित रूप से घृणित थे, लेकिन उस निवास स्थान की तुलना में जो उन्होंने पिछले हज़ारों वर्षों में बनाए थे, वे कुछ भी महत्वपूर्ण नहीं थे। चमकदार नीली लौ को पहले से ही राजा राया सिएरा की इंद्रियों के लिए एक बड़ा खतरा माना गया था। यदि उसे झील में छोड़ दिया गया तो परिणाम ऐसे नहीं होंगे जिनकी वह कल्पना करने की हिम्मत करेगा। हालाँकि ये कदम अंत में बहुत देर से उठाया गया। जब तक राजा राया सिएरा ने खुद को झील के दायरे में टेलीपोर्ट किया, तब तक एक नीला फीनिक्स साफ़ झील में अपना रास्ता बनाते हुए पहले से ही गिर रहा था। जैसे ही राजा राय सिएरा के मुँह से एक तेज चीख निकली, उनका शरीर चमककर झील में समा गया। लेकिन उस वक्त अंदर का पानी तेज़ी से उबल रहा था। पूरी तरह घबराकर बड़ी संख्या में सौ किरणें झील से बाहर आईं, जो तुरंत नीली हो गईं। छिड़का हुआ पानी भयानक गति से वाष्पित हो गया और इसकी मूल रूप से इतनी बड़ी झील का आकार बहुत तेज़ी से कम हो गया। धीरे धीरे झील में मूल रूप से छिपी हुई आर्द्रभूमि दिखाई देने लगी। लगातार चिल्लाते हुए राया सिएरा का गुस्सा चरम बिंदु पर पहुँच गया, लेकिन फिर भी वह इस स्थिति में अभी भी शक्तिहीन थी। सिएरा राया राजा एक अंतरिक्ष और पवन तत्व वाला जादुई जानवर था, बर्फ़ तत्व वाला नहीं। वह पानी को ठंडा करने के लिए क्या कर सकता था? संयोग से यह उच्च तापमान अधिक समय तक नहीं रहा और झील के आकार का एक तिहाई कम हो जाने के बाद स्थिति अंततः शांत हो गई। फिर भी इसका स्थान में नमी के स्तर से गहरा संबंध था, यदि ये दलदल के बाहर हुआ तो क्षति और भी अधिक विनाशकारी होगी। लेकिन फिर भी सिएरा रेज के इस समूह के लिए झील के एक तिहाई हिस्से का नष्ट होना निश्चित रूप से बहुत बुरी बात थी। कौन जानता था कि पहले जितना पानी इकट्ठा करने में उन्हें कितना समय लगेगा। इस साफ़ पानी की झील का उपयोग न केवल उनके निवास स्थान के रूप में किया जाता था, बल्कि एक ऐसी जगह के रूप में भी किया जाता था जहाँ बड़ी संख्या में जलीय पौधे पैदा होते थे। और इन जलीय पौधों का मुख्य लाभार्थी राजा राया सिएरा था। झील में पानी अभी भी उबल रहा था, इसलिए सौ रेज अंदर जाने के लिए तैयार नहीं थे, और झील की वर्तमान स्थिति के कारण अंदर के जलीय पौधे संभवतः दूर चले गए थे। सिएरा रेकिंग अभी भी आगे बढ़ रहा था, उसने हवा में स्थानिक ऊर्जा के विस्फोट छोड़े, जिससे एक विशाल चांदी का जाल पैदा हुआ, जिससे हवा अलग हो गई। हालाँकि, भले ही वह अधिक शक्तिशाली हो, फिर भी वह हवा से क्या हासिल कर सकता था? यह एक निरर्थक उद्गार से अधिक कुछ नहीं था। हवा में लिन शिन को हान यू अपने साथ ले गया, जबकि हाओयू आकाश में उनका इंतज़ार कर रहा था।
हाओयू लॉन्ग हाओचेन के पास आखिरी ट्रैप कार्ड था, जिसका उपयोग उनके आखिरी बैकअप और ध्यान भटकाने के लिए किया गया था। लॉन्ग हाओचेन को उसके रक्त अनुबंध के कारण उसके ठिकाने को समझने और उससे मिलने में कोई कठिनाई नहीं होगी। वर्तमान में लिन शिन का चेहरा पीला पड़ गया था, पसीने से भीगा हुआ था, लेकिन वह अभी भी उत्साहित था। आज दोपहर को इन सिएरा किरणों द्वारा कुत्तों की तरह उनका पीछा किया गया था और उस संबंध में उनकी निराशा के बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता था। इसे कम से कम अच्छे बदले के तौर पर तो देखा ही जा सकता है। ये सब उनकी योजनाओं के अनुसार था, जिसे मुख्य रूप से लॉन्ग हाओचेन ने तैयार किया था और पूरी टीम की मदद से इसमें सुधार किया गया था। लॉन्ग हाओचेन, सिमाजियान और वांग युवान युवान के तीन ग्यारहवें और बारहवें सेंट गार्ड्स की मदद से मुख्य हमला बल के रूप में कार्य कर रहे थे। उसका लक्ष्य अधिक से अधिक सिएरा रेस को मारना था संभव थे। दसवें सेंट गार्ड द्वारा धोखा दिए जाने पर सौ किरणें उम्मीद के मुताबिक बाहर आ गईं और लॉन्ग हाओचेन हवा में उनके निवास स्थान पर लौटने का इंतजार कर रहे थे। अभी उनकी सतर्कता सबसे कम होगी, जबकि लॉन्ग हाओचेन का समूह अपनी शक्ति को अच्छी तरह से संरक्षित करके तैयार था, उनकी सबसे बड़ी तकनीकें जारी होने के लिए तैयार थीं। दो पवित्र रक्षकों और येटिंग के साथ उन तीनों ने तुरंत अपनी सबसे बड़ी शक्ति का विस्फोट किया, कुछ सिएरा किरणों को एक पल में मारने में कामयाब रहे जिनकी ताकत रक्षा में गुणवत्ता की काफी कमी के साथ उनका आक्रमण थी। येटिंग का लाइट मेटियोर निर्णायक था, जिसने सिएरा रेज द्वारा गठित पूरे समूह को सफलता पूर्वक काट दिया और उनमें से बड़ी संख्या को हिलाकर रख दिया, जिससे अन्य तीन को काफी समय मिल गया। और इसके बाद जो हुआ वह चरमोत्कर्ष था। लॉन्ग हाओचेन ने लिन शिन और हान यू को पहले ही छोड़ दिया था, झील से एक चक्कर लगाते हुए दूसरी तरफ जाने के लिए, जहां blue fire phoenix spirit stove की तैयारी की गई थी। चाहे सौर्य किंग मौजूद था या नहीं, जब लॉन्ग हाओचेन का संकेत आया तो लिन शिन रास्ते में सबसे बड़ी दुश्मन सेना को परेशान करने के लिए कार्रवाई करने के लिए तैयार था। सिग्नल प्रसारित करने वाला एकमात्र व्यक्ति दसवां गार्ड संत था, जिसने कुछ ही समय पहले सिएरा किरणों को आकर्षित किया था। इटर्नल मेलोडी के अस्तित्व के साथ लॉन्ग हाओचेन के साथ उनका संबंध बिना किसी समस्या के संरक्षित रहा। अपने पीछे के दुश्मनों पर ताना मारने के बाद वह लिन शिन और हान यू के पास लौट आए। तथ्य यह है कि सिएरा राया राजा वास्तव में प्रकट हुआ था, उसने लिन शिन को तुरंत चिंतित कर दिया, जिसने अपनी पूरी ताकत के साथ नीली लॉ फीनिक्स का उपयोग करने में संकोच नहीं किया था। इस प्रकार उसने चौतरफा हमले में कुछ भी पीछे नहीं रखा। इसके बाद भयानक नीली ज्वाला वाली फीनिक्स की अचानक उपस्थिति हुई, जिसका लक्ष्य सिएरा किरणों के निवास स्थान की ओर था। बेहद प्रभावशाली ब्लू फायर फीनिक्स के सामने सिएरा राया किंग के पास उसका सामना करने के अलावा कोई विकल्प नहीं होगा, लेकिन परिणाम उनकी कल्पना से भी बेहतर निकला। राजा राय सिएरा उनके पीछे नहीं गए। बहुत जल्दी वे सभी हाओयू की पीठ पर इकट्ठे हो गए और उनके विशाल पंख खुल गए, जिससे वे जहरीली गैस के बीच उड़ गए। अब तक हर किसी ने आराम करने की हिम्मत नहीं की थी। राया सिएरा किंग की टेलीपोर्टेशन क्षमता बहुत भयानक थी।
अगर उसने उनके पीछे जाने का फैसला किया तो समूह के लिए उसका सामना करना आसान नहीं होगा। कईयर शुरू से अंत तक लड़ाई में शामिल नहीं हुआ और लॉन्ग हाओचेन से छिपा हुआ जाल बनकर रह गया। एक कारण ये था कि कयर स्वयं अभी तक अपनी क्षमता से परिचित नहीं हुई थी, और दूसरा कारण मृत्यु देवता की दरांती की शक्ति थी। यदि सिएरा राया राजा ने वास्तव में उनका पीछा करने का फैसला किया तो शायद लॉन्ग हाओचेन और कयर को बचाव में हर संभव प्रयास करना होगा ताकि सभी को भागने का समय मिल सके। ये सब काल्पनिक था और इसके बारे में आगे सोचना व्यर्थ था। जैसे ही लॉन्ग हाओचेन झील से दूर उड़ गया, अंततः सभी के अंदर की घबराहट शांत हो गई। लिन शिन ने अपनी आँखें बंद करने से पहले लॉन्ग हाओचेन को एक अंगूठा दिया, जो सिमा जियान की तरह ही उसके स्पिरिट स्टोव के प्रभाव से पीड़ित थी। हान यू ने मुस्कुराते हुए घोषणा की, जैसी की उम्मीद थी, कप्तान ने अविश्वसनीय अंतर्दृष्टि का प्रदर्शन किया। ब्लू फ्लेम फीनिक्स द्वारा उसके निवास स्थान को निशाना बनाने के साथ, इंसोरेज ने वास्तव में अब हमारा पीछा करने की हिम्मत नहीं की, और उन्होंने अपने घर की रक्षा करने का निर्णय लिया। लॉन्ग हाओचेन ने उत्तर देने के लिए अपना सिर हिलाया, ये ऑपरेशन वास्तव में खतरनाक था। इस रे राया सिएरा का आतंक मेरी उम्मीदों से भी परे था। हालाँकि जब तक उन तीनों का सिएरा राया राजा द्वारा पीछा किया गया, तब तक उन्होंने वास्तव में अपने हाथ नहीं मोड़े थे। लॉन्ग हाओचेन स्पष्ट रूप से सिएरा राया राजा के आतंक को महसूस करने में कामयाब रहे। हवा में आध्यात्मिक ऊर्जा संपूर्ण स्थानिक तत्व बन गई और यहाँ तक कि उनके जैसा चुना हुआ भगवान भी किसी भी प्रकाश सार को समझने में असमर्थ था। इसका मतलब ये था कि यह सिएरा राया राजा आध्यात्मिक ऊर्जा की दो सौ शून्य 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 इकाइयों को पार कर सकता है, जिससे यह एक गैर साधारण दसवां कदम जादुई जानवर बन जाएगा। यदि ऐसी कोई शक्ति उन पर अपना ध्यान केंद्रित कर दे तो बचना उनके लिए बहुत कठिन बात होगी। जब तक वे आश्वस्त नहीं हुए, लॉन्ग हाओ चेन की पीठ से अभी भी पसीना टपक रहा होगा। हान यू ने सिर हिलाया, इस बार यह सचमुच बड़े खतरे से भरा था। कैप्टन, क्या हमें आराम करने और फिर से संगठित होने के लिए टॉवर ऑफ इटर्निटी की ओर वापस जाना चाहिए? लॉन्ग हाओचेन ने बिना किसी हिचकिचाहट के जप करते हुए सिर हिलाया। एक नर्म सुनहरी चमक धीरे धीरे जगमगा उठी, जिसने सभी को अपने घेरे में ले लिया। अपना आत्मविश्वास दिखाते हुए, हाओ यू ने दहाड़ते हुए सभी को एक साथ कवर करते हुए बहुरंगी चमक छोड़ी। तुरंत उसके पांच सिर ऊपर उठे और गुर्राने लगे, जिससे एक भयानक और रहस्यमय पंचरंग की चमक निकल रही थी। पेंटा रंग विकार का सार। एक चांदी की रोशनी हवा में चुपचाप प्रकट हुई, विकार के पांच रंगों वाले सार से टकराते हुए, जिसने उसे थोड़ा धीमा कर दिया। अगले ही पल में लॉन्ग हाओ चेन और उसके साथी गायब हो गए, उन्हें पहले ही दूर भेज दिया गया, जबकि केवल प्रकाश की एक किरण पीछे रह गई। अध्याय 433 राजा राय सिएरा भाग तीन। उस चांदी की चमक ने अपने सींग के शीर्ष का उपयोग करते हुए हत्या के इरादे से हाओयू को जोर से हिला दिया।
और लॉन्ग हाओचेन के समूह के पिछले स्थान पर अनगिनत चांदी की चमक हवा में उलझी हुई दिखाई दी। तीन सेकंड बाद फिर से प्रकट होने से पहले अगले ही पल में चांदी की छाया हवा में गायब हो गई। उसका लक्ष्य अपनी अंतरिक्ष शक्तियों का उपयोग करके लॉन्ग हाओचेन के समूह का पीछा करके उनकी हत्या करना था, लेकिन दुर्भाग्य से वह अपने प्रयास में विफल रहा। सच है, एकमात्र पीछा करने वाला राजा राया सिएरा ही था। दसवें कदम का जादुई जानवर होने के कारण इसकी धारणा लॉन्ग हाओचेन के समूह की कल्पना से भी अधिक भयानक थी। उसके चारों ओर की हवा स्थानिक सार से भर जाने के बाद उसके दायरे में सब कुछ उसके नियंत्रण में था। अपने निवास स्थान पर हमला करने के बाद सिएरा रेकिंग ने वास्तव में कोई भी जोखिम लेने से परहेज किया, लेकिन ये सुनिश्चित करने के बाद कि उसकी सभी प्रजातियाँ सुरक्षित थीं, सिएरा रेकिंग ने बारीकी से खोज की। ये सुनिश्चित करने के बाद कि कोई अन्य खतरा मौजूद नहीं है, राजा राय सिएरा ने द्वेष से भरे हुए उनका पीछा किया। जब वह उनके पास पहुँचा तो उसने बार बार स्थानिक टेलीपोर्टेशन पर भी भरोसा किया। यदि हान यू का सुझाव थोड़ा बाद में आया होता तो शायद वे राजा राया सिएरा के भयानक हमले से पीड़ित हो गए होते। और ऐसा ही होता अगर लॉन्ग हाओचेन की प्रतिक्रिया थोड़ी धीमी होती। और एक और महत्वपूर्ण बात यह थी कि हाओयू में विकार का पाँच मौलिक सार था, जो उस क्षण तुरंत विस्फोट हो गया, जिससे समूह का कुछ कीमती समय बर्बाद हो गया। उस समय लॉन्ग हाओचेन सभी को लेकर आया था वापस टावर ऑफ़ इटर्निटी में। उसने पाया कि उसके कवच के अंदर के कपड़े पूरी तरह से पसीने से भीग गए थे। ठीक पहले का क्षण सचमुच खतरनाक था। यह महसूस करना कि इस साहसिक कार्य में मृत्यु उस समय से भी अधिक निकट है जब वे बाओ के विरुद्ध गए थे। भले ही यह बाओ और भी मज़बूत था, फिर भी उसे नौवें चरण से गुजरना पड़ा और वे दानव कातिलों को हटाने वाले वही थे। हालाँकि ये सिएरा राया राजा न केवल नौवें चरण के मानव पावरहाउस के बराबर था, वह एक आक्रामक विशेषज्ञ भी था। यदि उनका हमला वास्तव में सफल होता तो उनमें से कोई भी बच नहीं पाता। पूर्ण शक्ति के सामने दैवीय उपकरण भी शक्तिहीन होंगे। उनके चेहरों पर भाव विशेष रूप से बदसूरत थे, खासकर लॉन्ग हाओचेन के लिए जिनकी घातक गलती उनकी पूरी टीम की मौत का कारण बन सकती थी। वे सभी चुप थे और प्रत्येक पसीने से लथपथ लग रहा था। मृत्यु के सामने कोई भी व्यक्ति भयमुक्त नहीं होगा, विशेषकर तब जब वह उससे इतनी निकट दूरी पर हो। लॉन्ग हाओचेन ने अपने दांत कसकर भींच लिए, बहुत देर तक चुप रहा। वह निराश लग रहा था, हाओयू खुद को फर्श पर घसीट रहा था। ये सौभाग्य की बात थी कि जैसे ही उसने विकार का सार जारी किया, हान यू ने blessing of light spirit stove की दुर्जय शक्ति को उजागर कर दिया, जिससे उसके लिए शीघ्र स्वस्थ होना सुनिश्चित हो गया। अन्यथा इतने शक्तिशाली मंत्र के विमोचन से उसका बोझ और भी अधिक हो जाता। विकार का सार मूल रूप से निस्संदेह शक्ति के साथ हाओयू का जन्मजात जादू था, लेकिन इसका कमज़ोर बिंदु अभी भी ये था कि हाओयू कितना भी मज़बूत क्यों न हो, इस जादू को जारी करने से उसकी लगभग सारी आध्यात्मिक ऊर्जा खत्म हो जाएगी। फिर भी उस पिछली हड़ताल से विकसित होने के बाद हासिल की गई हाओयू की वास्तविक ताकत का पता चल जाएगा। विकार के पाँच तत्वीय सार के साथ हमला करते समय नौवें चरण का पावरहाउस भी पाँच सेकंड से अधिक विलंबित हो जाएगा।
सौर रेकिन जैसा स्थानिक विशेषता उपयोगकर्ता जादू के प्रभाव से मुक्त होने में असमर्थ था, केवल खुद को अधिकतम हानिकर बनाए रखने में असमर्थ था। मुझे खेद है, हर कोई। मुझे अपने निर्णय की समीक्षा करने की आवश्यकता थी, मेरी योजना पर्याप्त नहीं थी, जिससे हमारा समूह बड़े खतरे में पड़ गया। कप्तान के तौर पर ज़िम्मेदारी मुझ पर आती है। बॉस, ऐसा नहीं है। किसने सोचा होगा कि राजा राया सिएरा इतना शक्तिशाली होगा? अपने स्पिरिट स्टोव के प्रभाव को सहन करते हुए सिमाजियान ने जल्दी से कहा। हान यू ने भी सिर हिलाया, ये सही है। ये सब हमारी उम्मीदों से पर था। ये सब हमारी ज़िम्मेदारी है, अपने आप को दोष न दें। कड़वी मुस्कान बिखेरते हुए लॉन्ग हाओचिन ने अपना सिर हिलाया, नहीं। कप्तान के रूप में यह एहसास होने के बावजूद कि हमें संभवतः एक शक्तिशाली सिएरा रेकिंग मिल सकता है, मैंने फिर भी उनका वहाँ नेतृत्व किया। ये पहले से ही एक गलती थी। अगर आज कोई खोया हुआ होता तो वो मुझे हमेशा माफ नहीं कर पाता। मैं ही गलत हूँ। जबकि सजा के लिए मैं फॉरेस्ट बोआ पिल्स का लाभ छोड़ दूँगा जो हमें यहाँ की यात्रा से प्राप्त होगा। कैप्टन, केवल मैं ही गलत हूँ। ये सब मेरे स्वार्थ के कारण था, इसलिए मैं दृढ़ होने के बावजूद वांग युवान युवान मदद नहीं कर सका, लेकिन उसकी आँखों में लाली के निशान निकल गए। सिएरा रेस को मारने से सबसे अधिक लाभ केवल उसे ही होगा, और यह ठीक इसलिए था क्योंकि उसके पास अंतरिक्ष विशेषता उपकरणों की कमी थी। एल की लॉन्ग हाओचेन ने यह साहसिक कार्य किया। हल्की सी मुस्कान प्रकट करते हुए लॉन्ग हाओचेन ने वांग युवान युवान को कुछ और कहने से रोकने के लिए अपना हाथ उठाया। ठीक है, हम कम से कम सुरक्षित होने पर विचार कर सकते हैं। अब मैं अपनी अगली कार्रवाई की योजना बनाते समय निश्चित रूप से और भी अधिक सावधान रहूँगा। हर किसी को अच्छा आराम करना चाहिए। इन दो टेलीपोर्टेशन के बाद हमें जाने से पहले लंबे समय तक यहाँ रुकना होगा। इससे हमें रास्ते में हम पर घात लगाकर हमला करने की प्रतीक्षा कर रहे राजा राया सिएरा से टकराने से रोकना चाहिए। विशेष रूप से लिन शिन और सिमा जियान जो अपने स्पिरिट स्टोव और हाओयू के बाद के प्रभावों से पीड़ित थे, जिन्हें एसेंस ऑफ डिसऑर्डर जारी करने के बाद ठीक होने के लिए समय की आवश्यकता थी और यहाँ तक कि लॉन्ग हाओचेन को भी आराम करने के लिए समय की आवश्यकता थी। वास्तव में जब उन्होंने स्टॉर्म ऑफ स्वोर्ड्स का उपयोग किया तो वे संयोजन में पावर स्टोरेज का भी उपयोग कर रहे थे और यद्यपि उन्होंने अपनी तलवार के इरादे का उपयोग नहीं किया था, लेकिन उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा की खपत बड़े पैमाने पर थी। हान यू का blessing of light spirit stove teleportation के कारण खत्म होने से पहले बंद हो गया था, इसलिए हर कोई स्पष्ट रूप से कुछ हद तक निराश था। हालाँकि वे डेविल स्नैक कबीले का कोई निशान ढूँढने में असफल रहे थे, फिर भी उनकी कमाई भरपूर थी, चाहे वह फॉरेस्ट बोआस से हो या सिएरा रेस से, वे सभी दुर्लभ खजाने थे।
लॉन्ग हाओचेन को यकीन था कि चून की शैतान सर्प भगवान एंड्रोमेलियस इन उदासी भरे दलदलों में इतना समय बिताने के लिए तैयार था, इसलिए ऐसा होना चाहिए कि किसी चीज़ ने उसे यहाँ आकर्षित किया हो। वह संभवतः यहाँ सौर्य निवास स्थान के अस्तित्व से या इन प्राणियों के बारे में अनभिज्ञ नहीं हो सकता था, जिन्होंने लॉन्ग हाओचेन के समूह को निशाना बनाया था। हालाँकि यह उपक्रम खतरनाक था, लेकिन परिणाम निस्संदेह शानदार था। कुल मिलाकर 11 सिएरा किरणें एकत्र करने के बाद, उन पर भरोसा करके प्रति व्यक्ति लेजेंडरी गियर का एक टुकड़ा बनाना संभव होना चाहिए। नतीजतन, लॉन्ग हाओचेन वर्तमान में थोड़ा कम चिंतित नहीं था। उनका इनाम पहले से ही भरा हुआ था और शैतान सांपों को मारने से उन्हें होने वाला लाभ और भी बड़ा होगा। यदि शत्रु अजेय हो तो वे अपनी वध यात्रा यही समाप्त करेंगे, ये पहले से ही बहुत अच्छा था। इस बार टेंपल अलायंस से उनके जाने के बाद से सबसे बड़ा नुकसान कयर की यादों के संबंध में था, अन्यथा समग्र रूप से उसके लक्ष्य पहले ही हासिल हो चुके थे, क्योंकि कयर का ईश्वर के चुने हुए व्यक्ति के रूप में जागरण पहले ही पूरा हो चुका था। अनंत काल की मीनार तुरंत शांत हो गई और सभी ने खेती करना शुरू कर दिया। लॉन्ग हाओचेन ने राजा राया सिएरा के साथ अपनी मुठभेड़ से सबक सीखा। उसे अब से और भी अधिक विवेकशील होना होगा। आराम और पुनर्गठन के इस समय में कम से कम तीन दिन लगे। केवल जब सिमा जियान और लिन शिन अपने अपने स्पिरिट स्टोव के प्रभाव से उबर गए, तब वे अंततः मेलांचोली दलदल में लौट आए। लॉन्ग हाओचेन ने खुद को वापस दलदल में टेलीपोर्ट करने की पहल की। उन्हें अपने समूह की टेलीपोर्टेशन आधारशिला माना जा सकता है। उनका स्थान एकमात्र ऐसा होगा जहाँ उनके साथियों को टेलीपोर्ट किया जाएगा। जब वह मेलांचोली दलदलों में लौटा तो लॉन्ग हाओचेन ने जहर को रोकते हुए जितना संभव हो सके अपनी आभा को छिपाने की कोशिश की, जितना संभव हो सके सौरेज के निवास स्थान से अपनी दूरी बनाए रखी। हाओयू के अनंत काल के टॉवर में रहने के साथ लॉन्ग हाओचेन उसे सक्रिय करने में सक्षम था किसी भी समय खुद को उसके पक्ष में बुलाने के लिए रक्त अनुबंध, जो कि इटर्नल मेलोडी के माध्यम से टेलीपोर्टेशन से कहीं अधिक तेज था। भले ही राजा राया सिएरा फिर से प्रकट हो, उनके पास भागने का समय होगा। सिएरा राया राजा इस स्थान पर प्रतीक्षा करने के लिए पर्याप्त धैर्यवान नहीं निकला, इसलिए लॉन्ग हाओचेन शांति से उड़ गया। हवा में मौजूद जहरीली गैस को उसके आध्यात्मिक ऊर्जा कवच से विक्षेपित किया गया, जिससे बार बार पफ ध्वनियाँ निकलती रहीं। हालाँकि लॉन्ग हाओचेन के वर्तमान में तीन स्पिरिट कैविटीज थीं, हालाँकि दलदलों का प्रकाश सार बड़ा नहीं था, फिर भी जहरीली धुंध का विरोध करने के कारण इसकी रिकवरी ने खपत को कम कर दिया। एक व्यक्ति के रूप में आगे बढ़ना हमेशा एक समूह की तुलना में बहुत आसान होता था, और राजा राया सिएरा के सबक के साथ लॉन्ग हाओचेन शांति से खुद को छोड़ने में कामयाब रहे। आधे घंटे से कम की उड़ान के बाद जब वह सिएरा रायस के क्षेत्र से काफी दूरी पर पहुँच गया, तो उसने अपने साथियों को वापस यहाँ बुलाया। जिस क्षण हाओयू का विशाल कद मेलांचोली दलदल में दिखाई दिया, लॉन्ग हाओचेन की दृष्टि रेखा अंततः साफ हो गई। लिटिल पर्पल के बड़े जहर अवशोषण ने अधिकांश जहरीली गैस को सोख लिया। तदनुसार यह सारा जहर तुरंत ही उसकी दृष्टि से दूर हो गया।
सभी लोग आध्यात्मिक ऊर्जा पुनः प्राप्त करें। रिपल लाइट को बुलाते हुए लॉन्ग हाओचेन ने उस स्थान की रक्षा की। आखिरकार टावर ऑफ इटर्निटी एक ऐसा स्थान था जहाँ अधिकांश दल आध्यात्मिक ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने में असमर्थ थे, भले ही इस स्थान में कमी थी, फिर भी विभिन्न तत्व मौजूद थे। हाओयू की पीठ पर बैठकर उन सभी ने अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने का प्रयास किया। लिटिल लाइट और लिटिल फ्लेम ने क्रमशः स्पिरिट गैदरिंग हेलो जैसी क्षमताओं को पास में जारी किया। वांग युवान युवान की ओर से पूरे समूह ने काफी गति पकड़ ली। जबकि चेन यंग र के लिए उसने शुरू से अंत तक भाग नहीं लिया और स्वाभाविक रूप से उसे ठीक होने की कोई आवश्यकता नहीं थी। ओह, चिंता की चीख के साथ चेन यंग र ने लोंग हाओचेन का ध्यान आकर्षित किया। समस्या क्या है, यंगर? चेन यंग र ने अपने हाथों में कीमती सुअर पकड़ रखा था। बॉस देखो। ये लड़की अंदर से बहुत गौरवान्वित थी और अभी भी लॉन्ग हाओचेन को उसके नाम या कप्तान की उपाधि से बुलाया जाता था जब वे दानव हत्यारे बन गए थे। लेकिन जैसे जैसे टीम परिपक्व होती गई, जब उसने देखा कि लॉन्ग हाओचेन ने टीम की भलाई के लिए क्या किया है, तो उसने ईमानदारी से उसे कैप्टन कहना शुरू कर दिया, भले ही लॉन्ग हाओचेन वास्तव में उससे थोड़ा छोटा था। लॉन्ग हाओचेन को तब पता चला कि उसके हाथों में मिरर इमेज कीमती सुअर एक विवेकपूर्ण सुनहरी चमक छोड़ रहा था, जो केवल बहुत ही कम दिखाई दे रही थी। ये है। लॉन्ग हाओचेन ने कुछ झिझक के साथ चेन यंग र की ओर देखा। चेन यंगर का बायां हाथ उसके माथे के निचले हिस्से के संपर्क में था और सुअर पर एक छोटी सी लहर दिखाई दी। तुरंत मैकडुल की आंखें चमक उठी और उनमें भी वैसी ही चमक आ गई। उसने मुझसे कहा कि उसे एक अच्छी चीज मिली है। बस वहां, वहां, चेन यंग र ने एक निश्चित दिशा में अपना हाथ इंगित किया। तभी लॉन्ग हाओचेन को याद आया कि इस मिरर इमेज ट्रेजर पिग में भी खजाने की खोज करने की क्षमता है। हालांकि वो मदद नहीं कर सका, लेकिन कुछ हद तक संदेह महसूस कर रहा था। आखिरकार स्वर्ग में अपने पिछले वंश में ओ ब्रह्मवश, उसने इस छोटे से लड़के में इस क्षमता का कोई प्रदर्शन नहीं देखा। अध्याय 434 सांप देवता शैतान और बोआ जंगल का राजा भाग एक। क्या आपकी जानकारी विश्वसनीय है? ऐसा क्यों है कि उन्होंने पिछली बार हमारी मदद नहीं की जब हम मायावी स्वर्ग में आध्यात्मिक स्टोव की तलाश कर रहे थे? मैकडुल से पूछने के बाद चेन यंगर ने जवाब दिया, मैकडुल का कहना है कि प्रकृति की देवी की दिव्य शक्ति ने भ्रामक स्वर्ग में एक ढाल के रूप में काम किया, जिससे वहां खजाने का पता लगाने की उनकी क्षमता अवरुद्ध हो गई। लेकिन उन्हें यकीन है कि इस दिशा में वाकई कोई अच्छा खजाना है। वह विशिष्टताओं के बारे में नहीं जानता, लेकिन निश्चित रूप से कम से कम प्रकाश विशेषता का खजाना है। लॉन्ग हाओ चैन, क्या मैकडुल इस खजाने के स्थान के आसपास खतरे की डिग्री को समझ सकता है? चेन यंग र ने अपना सिर हिलाया, वह ऐसा कहने में असमर्थ है। ये क्षमता उस खजाने का औसत स्थान ही बताती है। अब हम खजाने से लगभग 10 किलोमीटर दूर हैं। आप खजाने के जितना करीब पहुंचेंगे, उसे ढूंढने की आपकी क्षमता उतनी ही सटीक होगी। लॉन्ग हाओ चेन ने अपनी आंखें सिकोड़ ली और जवाब में बुदबुदाया, अगर यहाँ वास्तव में कोई खजाना है, तो शायद वह सर्प शैतान दानव भगवान का लक्ष्य है।
जब हर कोई अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा पुनः प्राप्त कर लेगा तो मैं इस पर विचार करूँगा। ये, मैं, वास्तव में समूह के लिए नामित नहीं था, लेकिन ये लॉन्ग हाओचेन ही था जिसने अकेले जाने का संकल्प लिया था। आखिरकार वे जितना कम जाएँगे, यह उतना ही सुरक्षित होगा। चेन यंग र ने स्वेच्छा से उसके साथ जाने की पेशकश की, बॉस, फिर मैं मैकडुल को अपने साथ ले जाऊँगा और हम आपका अनुसरण करेंगे। लॉन्ग हाओचेन ने स्वीकृति में सिर हिलाया। चेन यंग र को लेना आवश्यक था। अधिक सटीक रूप से कहें तो यह मेरा इमेज कीमती पिग मैकडुल को लेने के बारे में था। यदि उसकी इंद्रियाँ अधिक सटीक हो जाती तो उसे रास्ता दिखाने से स्वाभाविक रूप से कम चक्कर लगते, लेकिन केवल चेन यंग र ही उसके साथ संवाद करने में सक्षम था। लॉन्ग हाओचेन उसे अपना नेतृत्व करने देने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि उनके पास मेलांचोली दलदलों के लिए मृत्यु की भूमि के रूप में प्रतिष्ठा की पुष्टि करने के लिए पर्याप्त अनुभव था। ये सिर्फ़ एक अफवाह नहीं थी। यदि उनकी किस्मत खराब हो जाती तो शायद वे सभी यहीं मर जाते। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं थी कि सर्प शैतान प्रांत के शासक, सर्प शैतान भगवान एंड्रोमेलियस, अपने लक्ष्य का पता लगाए बिना इतने लंबे समय तक यहाँ रुके थे। केवल जब उनके साथियों ने अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा ऊर्जा वापस पा ली तो लॉन्ग हाओचेन उन्हें तैयारी करने के लिए अनंत काल के टॉवर पर वापस ले गए। इस प्रकार उन्होंने टेलीपोर्टेशन की संभावित संख्या की सीमा की भी पुष्टि की। निरंतर सुधारों से गुजरने के बाद, वर्तमान लॉन्ग हाओ चेन में कम समय के भीतर दो सामूहिक टेलीपोर्टेशन को पूरा करने की क्षमता थी। एक तात्कालिक होगा, जबकि दूसरे के लिए उसे जादू करने के लिए समय निकालने की आवश्यकता होगी। चूँकि वे संभवतः शैतान नाग देवता से मिलने के कगार पर थे, ज़ाहिर तौर पर वह लापरवाह होने की हिम्मत नहीं करेगा और अपने साथियों को बड़े खतरे में डालने के जोखिम से बचने के लिए कुछ और घंटे इंतज़ार करना पसंद करेगा। कईयर शांति से एक तरफ़ खड़ा था, लॉन्ग हाओचेन और अन्य लोगों को योजनाओं और जवाबी उपायों पर चर्चा करते हुए देख रहा था। बिना पूछे उसने विचार करना शुरू कर दिया, क्योंकि यह स्पष्ट था कि लॉन्ग हाओचेन उसे योजनाओं में शामिल नहीं कर रहा था। इससे कईयर को बहुत घृणा महसूस हुई। मैं भी आपकी योजनाओं में शामिल होना चाहता हूँ। कईयर ने उसे बढ़ाया लॉन्ग हाओचेन के चेहरे की तरफ़ सिर करे। जैसे ही उसके मुलायम बाल लॉन्ग हाओचेन के चेहरे के संपर्क में आए, जिससे उसे उसकी परिचित खुशबू का एहसास हुआ, लॉन्ग हाओचेन ने आश्चर्यचकित होकर उसकी आँखों में देखा और उसके बारे में कुछ अलग महसूस किया। क्या आप अपने युद्ध कौशल को नियंत्रित करने में सक्षम हैं? लॉन्ग हाओचेन ने आत्मनियंत्रण से भरे हुए तुरंत पूछा। अंदर ही अंदर उसे उसके गालों पर अचानक चुंबन देने की इच्छा हुई। कईयर ने सिर हिलाया, कोई बात नहीं। जब ये खतरनाक हो जाता है तो मैं एक विशेष स्थिति में प्रवेश करने में सक्षम हो जाता हूँ, जिससे मुझे उड़ने की इजाज़त मिलती है। असहाय महसूस करते हुए लॉन्ग हाओचेन ने उसे उत्तर दिया, लेकिन मैं तुम्हें ऐसी स्थिति का सामना कैसे करने दे सकता हूँ? आगे हम जिस शत्रु का सामना करने जा रहे हैं, उदासी के दलदल में उससे निपटना संभवतः सबसे कठिन होगा। घृणा में कईयर ने जवाब दिया, मुझे परवाह नहीं है। मैं वैसे भी जाना चाहता हूँ। क्या आपने यह नहीं कहा कि मुझे हमारे दानव शिकार दस्ते का उपकप्तान बनना चाहिए?
जब सभी लोग युद्ध के लिए जाते हैं तो मैं अकेला यहाँ कैसे रह सकता हूँ? और शायद मेरी कुछ यादें लड़ाइयों के माध्यम से वापस आ जाएँगी। कम से कम मुझे लड़ाई के बारे में तो याद है। कईयर की तीव्र दृष्टि को देखकर लॉन्ग हाओचेन ने कुछ हद तक असहायता से उत्तर दिया, ठीक है। लेकिन तुम्हें मेरी योजना सुननी होगी और तुम बिना सोचे समझे आँख मूंद कर काम नहीं कर सकते। अच्छा, इस बार कयर उत्तर देते समय प्रसन्न लग रही थी। जब से उसने अपनी यादें खोई हैं, वह काफी समय से लॉन्ग हाओचेन का अनुसरण कर रहा था। घबराहट, लाचारी और नुकसान की उनकी मूल स्थिति धीरे धीरे शांत हो गई, क्योंकि उन्होंने पाया कि इन लोगों का अनुसरण करना वास्तव में बुरा नहीं था। वे उसकी बहुत परवाह करते थे और वे सभी लॉन्ग हाओचेन का बहुत सम्मान करते थे। कय्यर ने लॉन्ग हाओचेन को ये कहते हुए सुना कि पूरी टीम में वे दो सबसे कम उम्र के थे। उन परिस्थितियों में लॉन्ग हाओचेन को अपने साथियों से इतना सम्मान कैसे मिला? कय्यर हमेशा इस मामले को लेकर उलझन में महसूस कर रही थी, लेकिन मेलांचोली दलदलों की यात्रा के दौरान उसे धीरे धीरे इसका उत्तर मिल गया। उनका आत्मविश्वास उनकी ताकत और रवैये से आया। इस दानव शिकार दस्ते के कप्तान के रूप में लॉन्ग हाओचेन ने हमेशा सबसे मजबूत दुश्मन का सामना करने में अग्रणी भूमिका निभाई और जब दूसरों को उसकी सुरक्षा की आवश्यकता होगी तो सहायता के लिए आने में कोई कसर नहीं छोड़ी। और फिर उनकी असाधारण निर्देशन और योजना बनाने की क्षमता भी थी। उनकी सभी त्रुटिहीन योजनाओं को टीम की मंजूरी मिली। और फिर भी वह अभी भी उन्हें सुधारने के लिए अपने साथियों के सुझाव को ध्यान में रखेगा। ये कहा जा सकता है कि कयर धीरे धीरे लॉन्ग हाओचेन के असाधारण हिस्सों की ओर आकर्षित हुआ और एक अचूक प्रकार की भावना के साथ उसके प्रति आत्मविश्वास प्राप्त किया। वह अपनी यादों को वापस पाने के लिए दौड़ पड़ी और सोचने लगी, ये बहुत अच्छा है कि वह मेरा प्रेमी है, लेकिन हम दोनों के बीच भावनाएँ कैसे आ गईं? हाल ही में जब अन्य लोग खेती कर रहे थे, कयर को स्वयं काफी दर्द का अनुभव हुआ, क्योंकि उसकी यादों को पुनः प्राप्त करने के सभी प्रयास असफल रहे। जब भी वह अपनी यादों में प्रवेश करने की कोशिश करता, उसे तेज सिरदर्द होता। अधिकांश में उसे अपनी इंद्रियों से छवि के कुछ टुकड़े देखने को मिलते थे, जैसे कि उसकी खोई हुई यादें उसके भौतिक शरीर के बाहर किसी अन्य दुनिया में सील कर दी गई थीं, और उसे इन दोनों दुनियाओं को जोड़ने के लिए एक पुल की आवश्यकता थी। मूल रूप से छह घंटे की देरी से अब टेलीपोर्टेशन क्षमता वापस आने से पहले केवल तीन घंटे की प्रतीक्षा की आवश्यकता थी। सक्रिय किया जाना है। अपनी योजनाओं के बारे में विस्तृत चर्चा के बाद लॉन्ग हाओचेन ने सभी को ध्यान करने के लिए कहा। हालाँकि वांग युवान और चेन यंग र को अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन ये कम से कम हर किसी की मानसिक स्थिति को चरम तक पहुँचाने के लिए होगा। उदासी भरे दलदलों पर एक बार फिर मंद रोशनी चमक उठी, जैसे ही लॉन्ग हाओचेन ने अपनी छाती पर अपनी दाहिनी मुट्ठी रखते हुए अपनी पीठ पर सभी चार पंख फैलाए।
सुनहरी रोशनी की एक और चमक के साथ चेन यंग र छोटे सुअर मैकडुल को अपनी बाहों में पकड़े हुए उसकी तरफ़ दिखाई दी। चेन यंग र खुशी से हँसी, चारों ओर देखते हुए उसने छोटे सुअर मैकडुल की पीठ थपथपाई, जिससे वह खजाने की दिशा की खोज कर रहा था। लॉन्ग हाओ चेन ने एक बार फिर अपना दाहिना हाथ आगे की ओर किया, फिर चेन यंग र की पीठ के पीछे एक हरे रंग की आकृति दिखाई दी, यानी दसवां सेंट गार्ड। लॉन्ग हाओ चेन ने उसे जो एकमात्र मिशन दिया था, वह चेन यंग र की अच्छी तरह से रक्षा करना था। चलो भी, चेन यंग र को एक दिशा में इशारा करते हुए देखकर लॉन्ग हाओ चेन ने उन तीनों को अंदर से धकते हुए एक पवित्र लबादा फैलाया, साथ ही अपने परिवेश में खतरे की संभावना को महसूस करने के लिए अपनी धारणा को उजागर किया। अधिक सुरक्षा के लिए लॉन्ग हाओ चेन का समूह उड़ान भरते समय ज़मीन के करीब रुक गया। फ़िलहाल दसवां सेंट गार्ड किसी भी क्षण चेन यंग र को खतरे से दूर ले जाने में सक्षम होगा और प्रतिक्रिया के संदर्भ में ये कुछ ऐसा था जिसकी तुलना लॉन्ग हाओचेन से नहीं की जा सकती थी। अपने बाएँ हाथ में बुरी तरह से क्षतिग्रस्त ग्लोरियस सेंट शील्ड के साथ अपना दाहिना हाथ लहराते हुए लॉन्ग हाओचेन सामने रख रहे थे। चून की दलदल में चलने की कोई आवश्यकता नहीं थी, इसलिए रास्ता दिखाने का उसका काम अधिक आरामदायक था, क्योंकि केवल बड़ी लताएँ ही उसका रास्ता रोक रही थीं। लगभग एक किलोमीटर आगे बढ़ने के बाद लॉन्ग हाओचेन ने अचानक अपने हाथ से एक मूक इशारा करते हुए अपनी प्रगति रोक दी। चेन यंग र और उसके पीछे दसवां सेंट गार्ड रुक गए और लॉन्ग हाओचेन की दोनों आँखें शानदार रोशनी से जगमगा उठी। अपना सिर घुमाकर उसने दसवें सेंट गार्ड की ओर देखा। दसवें गार्ड संत की आँखों की रोशनी टिमटिमा रही थी, जो उसकी आत्मा के शाश्वत मेलोडी से संबंध का संकेत था। लॉन्ग हाओचेन ने इस माध्यम से संत रक्षक के साथ धारणाओं का आदान प्रदान किया। हालाँकि इस जहरीली धुंध में आगे देखना असंभव था, लॉन्ग हाओचेन की धारणा इतनी व्यापक थी कि उसे स्कैन किया जा सकता था। कम से कम एक सीमित दायरे में ये काफ़ी सटीक था। ठंडी हवा में बदलने से पहले, जहरीली धुंध की ओर बढ़ने से पहले, दसवें गार्ड संत ने उसे सिर हिलाया। एक हरी आध्यात्मिक ऊर्जा ने स्वचालित रूप से उसके शरीर को घेर लिया, उसकी रक्षा की और उसे हरी बिजली की तरह प्रकट किया। लॉन्ग हाओचेन की आँखों में चमकती रोशनी और भी तीव्र हो गई। अभी उसे कुछ आध्यात्मिक ऊर्जा का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन उसकी मानसिक शक्ति की खपत काफ़ी थी। थोड़ी देर बाद एक हरे रंग की चमक उनकी ओर बढ़ी, जो लॉन्ग हाओचेन और चेन यंग र के सामने पहुँची। वह दसवां रक्षक संत था, जो लगभग तीन मीटर लंबे शैतान सर्प की एक लाश के साथ लौट रहा था, जिसकी पूंछ अपने आकार का एक तिहाई हिस्सा लेती थी। उसकी गर्दन कटी हुई थी, जिससे उसकी हड्डी बाहर आ गई। ये प्रत्यक्षतः घातक था। उसकी उपस्थिति को पहले से ही भांप कर लॉन्ग हाओचेन ने दसवें सेंट गार्ड को उसे ठिकाने लगाने का आदेश दिया।
उनकी क्षमता को देखते हुए बिना किसी निशान के इसे पूरा करना कोई विकल्प नहीं था। उसके लिए कठिन उपलब्धि, और यह उसकी हत्या करने की कोशिश कर रहे लॉन्ग हाओचेन से भी अधिक प्रभावी होगा। ऐसा लगता है कि मेरा निर्णय गलत नहीं था। मैकडोल की धारणा वास्तव में काफी सटीक है। उदासी के इन दलदलों में किसी प्रकार का खजाना मौजूद होना चाहिए, जो सर्प शैतान शैतान एंड्रोमेलियस दानव भगवान का लक्ष्य होना चाहिए। और हम उस लक्ष्य के करीब पहुँच रहे हैं। ये कहते हुए लॉन्ग हाओचेन ने दसवें सेंट गार्ड को एक अंगूठा दिया। चेन यंग र ने पूछा तो हमें क्या करना चाहिए? मुस्कुराते हुए लॉन्ग हाओचेन ने उत्तर दिया, हमें निश्चित रूप से सुरक्षित रास्ता अपनाना चाहिए, रास्ते में उसके अधीनस्थों को खत्म करना चाहिए। दसवें रक्षक संत, हम आपको परेशान करेंगे। दसवें गार्ड संत की आँखों में लो और अधिक तीव्रता से धधक उठी, मानो कुछ गर्व बाहर निकल रहा हो। लॉन्ग हाओ चेन को कुछ मज़बूत लताएँ मिली, उसने अपनी सुरक्षा की पुष्टि करने के बाद चेन यंग र को सिर हिलाया और फिर खुद को सुरक्षित रखने के लिए बारहवें गार्ड संत को बुलाया। वह लताओं के पास पालथी मारकर बैठा था, जैसे ही उसकी आँखों की चमक गहरे रंग में बदल गई, उसने दसवें सेंट गार्ड की ओर सिर हिलाया। अध्याय 435 सांप देवता, शैतान और बोआ, जंगल का राजा, भाग दो। लॉन्ग हाओचेन वर्तमान में न केवल दसवें सेंट गार्ड की आँखों के रूप में, बल्कि उनके कमांडर के रूप में भी कार्य कर रहे थे। दसवें सेंट गार्ड के दिमाग में एक मानचित्र जैसा कुछ दिखाई दिया, जो लॉन्ग हाओचेन द्वारा पता लगाए गए आसपास के सभी दुश्मनों के स्थान को दर्शाता है। दुश्मन अत्यधिक केंद्रित थे, लेकिन इस घने कोहरे में वातावरण दसवें सेंट गार्ड जैसे शक्तिशाली पवन वाहक के लिए अधिक अनुकूल था। इसके अलावा, ये शैतान सांप एक बड़ी लड़ाई के बीच में थे। एक तीव्र अंधकार में तत्व जादुई शक्ति हवा में लहरा रही थी, मूल रूप से एक विशाल स्तंभ से जो स्वर्ग और पृथ्वी से जुड़ा हुआ प्रतीत होता था। विशाल स्तंभ पूरी तरह से काला था, जो दलदल में पीले हरे पानी से बाहर निकल रहा था। उस पर सांप के शरीर वाला एक व्यक्ति खड़ा था। ये राक्षस कभी कभी अपनी आँखों से लाल चमक निकालता है। इस विशाल स्तंभ को केंद्र मानकर कई हज़ार मीटर के दायरे का क्षेत्र पूरी तरह से शुद्ध हो चुका था और इस सीमा के बीच में एक बहुत बड़ा युद्ध हो रहा था। एक के बाद एक ताकतवर शैतान सर्प ने अपने शरीर को मोड़ लिया, भारी मात्रा में भालों से लैस थे, जबकि दूसरे हाथ में एक छड़ी पकड़ रखी थी, जिससे वे अपने दुश्मन पर विनाशकारी हमले कर रहे थे। ये शैतान सांप इन बेहद अस्थिर दलदलों में बिना किसी बाधा के घूमने के लिए अपनी बड़ी पूंछ का इस्तेमाल करते थे। शैतान सांप लंबे थे, जिनकी माप लगभग तीन मीटर थी। इसे डेविल स्नैक कबीले का अभिजात वर्ग कहा जा सकता है, जिसमें प्रत्येक डेविल स्नैक कम से कम पाँचवें चरण पर है। उसका दुश्मन हार मानने को तैयार नहीं था। दुश्मन एक दर्जन विशाल वन बोआ थे, साथ ही मेलांचोली दलदलों में रहने वाले कई जीव भी थे। युद्ध बहुत भयंकर था। आठवें चरण के जादुई जानवरों के रूप में वन बोआज के पास तार्किक रूप से अत्यधिक श्रेष्ठता होनी चाहिए, लेकिन वास्तविक स्थिति ऐसी नहीं थी।
शैतान सांपों की संख्या कुछ हजार थी, जो फॉरेस्ट बोआज से कहीं अधिक थी, और वे बहुत अच्छी तरह से संगठित थे, आक्रमण और बचाव को एक में मिला रहे थे, और अपने प्रतिद्वंद्वी के बारे में उनका ज्ञान काफी था। यदि बोआ डेल बोस्क गिर गया जमीन पर, शैतान सांप स्वचालित रूप से तितर बितर हो जाएंगे, जिससे फॉरेस्ट बोआ को इसे निगलने का मौका नहीं मिलेगा। दलदल में खड़ा वह विशाल स्तंभ भी बड़े पैमाने पर काम में आता था। उसमें से अंधेरी रोशनी का एक घेरा फैला हुआ था, जो इन शैतान सांपों को अंदर से धनक रहा था। शक्तिशाली कुलीन शैतान सांप छठे चरण के जादुई जानवरों के बराबर थे और एक दुर्जेय समर्थन बल की उपस्थिति के साथ उनकी लड़ने की ताकत और पुनर्प्राप्ति में जबरदस्त वृद्धि हुई थी। अपनी संख्यात्मक श्रेष्ठता को बढ़ाते हुए डेविल स्नैक किंग्स ने फॉरेस्ट बोआज के नेतृत्व में मेलांचोली दलदलों के प्राणियों के समूह पर हमला किया और उन्हें कुछ हद तक दबा दिया। बोआज डेल बोस्क की ओर दो लाशें पड़ी थीं, जो लताओं से लटकी हुई थीं, अपने आप बरामद हो गईं। हालांकि हालांकि लड़ाई क्रूर थी, कोई भी स्पष्ट रूप से देख सकता था कि दोनों पक्ष अभी भी संयमित स्थिति में थे, केवल इसलिए क्योंकि दोनों के पास हस्तक्षेप करने के लिए अपनी सबसे बड़ी शक्तियां थीं। डेविल सरपेंट्स की ओर विशाल स्तंभ के ऊपर पांच मीटर लंबा डेविल सर्प खड़ा था, गौरवान्वित और अडिग। इसकी मोटी, सख्त पूंछ इसके लंबे निर्माण को सहारा देती थी, इसका ऊपरी शरीर बेहद मजबूत लगता था और इस पर गहरे नीले और लाल रंग के चिन्ह बने हुए थे। उसकी आंखें एक नीली, एक लाल थी और उसका सिर गंजा था, एक छोटी सी चोटी में थोड़े से गहरे नीले बाल थे। उसके प्रत्येक हाथ में एक भाला था और उसकी आंखें फॉरेस्ट बोआज को दूर तक देखते हुए झपकती रहीं। इस मजबूत शैतान सांप के बगल में चार सुंदर मादा शैतान सांप थे। उनकी ऊंचाई दो मीटर से अधिक नहीं थी और उनके शरीर उनकी पूंछ के चारों ओर मुड़े हुए थे और उनके चेहरे हल्के सफेद थे। उसका सबसे डरावना पहलू उसके बाल थे, जो वास्तव में छोटे सांपों की तरह दिखते थे। इन चार मादा शैतान सांपों की आंखें बंद थीं और उनकी पलकें सफेद थीं। बिना किसी संदेह के वह लंबा शैतान सर्प उनका नेता था, जो बहत्तर राक्षस देवताओं में अंतिम स्थान पर था, एंड्रोमेलियस। और स्वाभाविक रूप से उसके बगल में मौजूद चार मादा शैतान सांप उसकी कमान के तहत चार मेडुसा थे। हालांकि लड़ाई काफी तीव्र थी, फिर भी उन्हें हस्तक्षेप करना पड़ा। उनके ठीक सामने, उन विशाल फॉरेस्ट बोआ के पीछे, जेड जैसी त्वचा वाला, पीठ पर तीन सुनहरी रेखाओं वाला एक फॉरेस्ट बोआ शांति से इंतजार कर रहा था। दलदल में खुला उसका शरीर दस मीटर से अधिक लंबाई में गर्व से खड़ा था। हालांकि जब वह कभी कभी एंड्रोमेलियस की पीठ पर राक्षस देवता के स्तंभ को देखता था, तो उसकी आंखों से कुछ चिंगारी निकल जाती थी। जंगल का एक बोआ राजा, वह मेलांचोली दलदलों के प्रामाणिक शासकों में से एक, दसवीं श्रेणी का जादुई जानवर, वन बोआ राजा था। हालांकि राजा राया सिएरा भी मेलांचोली दलदलों के शासकों में से एक हैं, लेकिन उनका क्षेत्र जंगल के राजा बोआ से बहुत हीन है। राजा राय सिएरा आसानी से अपना क्षेत्र नहीं छोड़ेंगे, परिणामस्वरूप उनके नियंत्रण की सीमा महान नहीं है।
जब तक वन बोआ राजा उनके क्षेत्र पर आक्रमण नहीं करेगा, ये दोनों स्वाभाविक रूप से सद्भाव में रहेंगे। लेकिन फॉरेस्ट बोआ किंग इन दलदलों के अधिकांश क्षेत्र के शासक के समान नहीं था। जब तक दलदल में कुछ जगह बनी, लगभग उसकी छाया होगी। जब तक आरी या अन्य प्राकृतिक शत्रु नहीं मिलते, इन दलदलों में उनकी दौड़ अजेय थी। एंड्रोमेलियस की आँखों में अशुभ रोशनी पहले से ही अपने चरम पर पहुँच रही थी। इन वन बोआओं का प्रबंधन करने के लिए उसे भारी कीमत चुकानी पड़ी। खजाने की मौजूदगी का पता सबसे पहले उसी ने लगाया था। एंड्रोमलियस को इन दलदलों में वन बोआ की उपस्थिति के बारे में लंबे समय से पता था। साथ ही सरीसृप जाति होने के कारण उसे स्वाभाविक रूप से दूसरे पक्ष के बारे में अच्छी जानकारी थी। नतीजतन, वह पहले भी एक बार उनका शिकार करने आया था, लेकिन अचानक उसे कुछ ऐसा मिला जिससे ऐसा लगा कि फॉरेस्ट बोआ जाति वहाँ किसी चीज की रक्षा कर रही है। इसलिए एंड्रोमेलियस में दिलचस्पी बढ़ी जो किसी तरह अंदर देखना चाहता था। और इस तरह उसने पहली बार जंगल के बोआ राजा के साथ टकराव किया। साधारण वन बोआ का स्वाभाविक रूप से एंड्रोमेलियस से कोई मुकाबला नहीं था, लेकिन दसवें कदम का जादुई जानवर होने के कारण वन बोआ राजा के पास नौवें कदम के बिजलीघर की ताकत थी, साथ ही यह उसकी भूमि थी। यहाँ युद्ध छेड़ने में एंड्रोमेलियस को भारी नुकसान हुआ और उसकी जान लगभग चली गई। यदि उसने दानव देवताओं के लिए आरक्षित कुछ विशेष तरीकों का उपयोग नहीं किया होता तो वह बच नहीं पाता। यह मामला न केवल एंड्रोमेलियस के लिए एक बड़ा दुर्भाग्य था, बल्कि फॉरेस्ट बोआज द्वारा संरक्षित खजाने के बारे में और भी अधिक जिज्ञासा पैदा कर दी। अंदर निश्चित रूप से कुछ अच्छी चीजें थीं, जिसने एंड्रोमेलियस के दृढ़ संकल्प को बढ़ाया। बहत्तर राक्षस देवताओं में से वह सभी में अंतिम स्थान पर रहने वाला एकमात्र देवता था, और नौवें चरण तक पहुँचने के बाद उसकी ताकत आगे नहीं बढ़ी। कोई भी अंतिम स्थान पर रहने को तैयार नहीं होगा, इसलिए एंड्रोमेलियस स्वाभाविक रूप से इतने अच्छे अवसर से पहले हार मानने को तैयार नहीं था। यदि कोई खजाना मिलने का अवसर मिले, जिससे शायद वह अपनी खेती को नौवें चरण तक बढ़ा सके, तो राक्षस देवताओं के बीच उसकी रैंक निश्चित रूप से बढ़ जाएगी। यह नहीं भूलना चाहिए कि एंड्रोमेलियस का कम से कम अपना कबीला था। इससे उसकी स्थिति निचले साठ में शामिल कुछ अन्य राक्षस देवताओं से भी अधिक हो गई। इसलिए लौटने और अपनी चोटों को ठीक करने के बाद एंड्रोमेलियस अपने अधीनस्थों के बीच कुछ कुलीन लोगों को मिलानचोली दलदल में लौटने के लिए लाया। हालाँकि इस बार वह बदकिस्मत था और वह उस झील से गुजरा जहाँ सिएरा रायस रह रहे थे, जिसके परिणामस्वरूप स्पष्ट रूप से सिएरा राया राजा का व्यक्तिगत हस्तक्षेप हुआ, जिससे एक बार फिर एंड्रोमेलियस को और अधिक गंभीर चोटें आईं। वह जिन संभ्रांत लोगों को अपने साथ लाया था, वे भी आश्चर्यजनक रूप से झील में पोषक तत्वों को बदल रहे थे। इस झटके से हुई गंभीर क्षति को ठीक होने में एंड्रोमेलियस को कम से कम तीन महीने लगे।
उनकी नज़र में सिएरा राया राजा का आतंक वन बोआ राजा से भी बेहतर था, और यदि दानव देव स्तंभ की असाधारण रक्षा कौशल नहीं होती तो वह पहले ही दो बार मर चुका होता। अंत में एंड्रोमलियस अभी भी एक दानव देवता था, लगातार दो झटके झेलने के बाद उसने अपने अगले कदम की सावधानीपूर्वक योजना बनाने के लिए अपने सामने आए दर्दनाक अनुभव पर विचार किया। फिर, उन्होंने इन दलदलों की स्थिति की सावधानीपूर्वक जाँच करने के लिए, हालाँकि गहराई में नहीं, दर्जनों बार मेलांचोली दलदलों में प्रवेश करने का विकल्प चुना। वह विभिन्न खतरनाक स्थितियों से गुजरे, लेकिन परिणामस्वरूप उन्हें इसकी अच्छी समझ प्राप्त हुई और यह मृत्युलोक। और कुछ पकड़ हासिल करने के बाद, एंड्रोमलियस ने एक बार फिर अपने कुलीनों को इकट्ठा किया। इस बार मेडुसा और उसके स्वयं के दानव देवता स्तंभ भी शामिल थे, जिसका लक्ष्य निश्चित सफलता थी। अपने दानव देवता स्तंभ के बिना दानव देवता समान श्रेणी के अन्य शक्तिगृहों से भिन्न नहीं थे। हालाँकि वे दानव देव स्तंभ के समान बिल्कुल नहीं होंगे। दानव देवता के स्तंभों ने न केवल दानव देवता के लिए एक महान प्रोत्साहन प्रदान किया, बल्कि उनके अपने कुलों के लिए भी एक महान सुदृढ़ीकरण प्रदान किया। और दानव देवता के लिए एक दानव देवता स्तंभ उसके जाल काट के करीब है। उसे अपनी पीठ पर बिठाकर एक दानव देवता युद्ध में अपनी मूल शक्ति का 150 प्रतिशत बाहर ला सकता था। हालाँकि एंड्रोमलियस के दानव देवता स्तंभ को सभी बहत्तर में से अंतिम स्थान दिया गया था, फिर भी यह महाकाव्य उपकरण का एक टुकड़ा बना रहा। यही कारण था कि जंगल के स्पष्ट रूप से मजबूत राजा बोआ ने अनावश्यक क्षति को रोकने की मानसिकता से भाग लेने से परहेज किया। यह उत्पीड़न की व्यापक भावना थी जो दानव देव स्तंभ ने उसे दी थी। सर्प शैतान दानव भगवान कार्रवाई करने में जरा भी जल्दी में नहीं थे। वन बोआ राजा के पंख हटाने की खातिर उसने एक अच्छे अवसर की प्रतीक्षा में लंबे समय तक धैर्यपूर्वक विरोध किया। जबकि राजा राया सिएरा ने फिलहाल उन्हें उकसाने की हिम्मत नहीं की। राजा राय सिएरा के अधीनस्थ बहुत अधिक थे और उनकी आक्रामक शक्ति बहुत भयंकर थी। जंगल के बोआ भी संख्या में कम नहीं थे, लेकिन उन्होंने समूहों में हमला नहीं किया, वे पूरे दलदल में बिखरे हुए थे। यहाँ तक कि जंगल का बोआ राजा भी तुरंत अपने कुल के इतने सारे लोगों को लड़ने के लिए इकट्ठा नहीं कर पाएगा। जैसे ही दोनों पक्षों के बीच टकराव अपने चरम पर पहुँच रहा था, युद्ध के मैदान के किनारे पर बिना किसी आवाज के एक हरे रंग की आकृति दिखाई दी। एंड्रोमेलियस बेहद विवेकपूर्ण था, इस बार उसने अपनी सेना को मेलांचोली फैंस के काफी अंदर तक ले जाया और पूरे कार्य को एक ही झटके में पूरा करने का संकल्प लिया। क्या वह लापरवाह बनने का साहस करेगा? ये कहा जा सकता है कि यहाँ एकत्र हुए डेविल स्नैक अभिजात वर्ग की संख्या उनकी पूरी जाति के आधे से अधिक थी। नतीजतन उसने युद्ध के मैदान के बाहरी इलाके में कई दर्जन शैतान सांपों को स्काउट करने के लिए नियुक्त किया। यदि कोई शक्तिशाली जादुई दलदली जानवर उनके करीब आ रहा था तो उन्हें इसके बारे में चेतावनी देने का समय होगा। हालाँकि ठीक इसी समय स्काउटिंग के लिए जिम्मेदार ये शैतान सांप एक के बाद एक तेजी से मारे जा रहे थे। परिधि पर होने के कारण उनके पास मूल रूप से दानव देव स्तंभ से समर्थन प्राप्त करने का कोई रास्ता नहीं था। इसके अलावा जब उनका दुश्मन इतना मजबूत था तो वे आसानी से अलग हो गए थे।
एक शैतान सांप एक पेड़ के ऊपर रहकर आसपास के वातावरण पर नजर रख रहा था और लगातार चारों ओर अपनी नजरें गड़ाए हुए था। उसके शरीर में फीकी काली आध्यात्मिक ऊर्जा दलदल से जहर बाहर निकाल रही थी, लेकिन वास्तव में वह केवल एक छोटे से क्षेत्र में ही देख पा रहा था और अधिकांश समय उसे आसपास के सर्वेक्षण के लिए अपनी धारणा पर निर्भर रहना पड़ता था। सरीसृपों में गंध की तीव्र अनुभूति होती थी और यह उनकी अनुभूति का सबसे मजबूत पहलू था। अध्याय 436 सांप देवता शैतान और बोआ जंगल का राजा भाग तीन। अचानक उसे महसूस हुआ कि उसके सिर के ऊपर की हवा ठंडी हो गई है। फिर शैतान सांप उस पर अधिक ध्यान केंद्रित करने के लिए दौड़ा गंध की अनुभूति हुई, लेकिन किसी जीवित प्राणी की गंध नहीं मिली। इस स्तब्धता भरे समय में वह ठंडक भरा एहसास पहले से ही उसकी हड्डी में समा गया था। प्रकाश उसे भेद गया, जबकि हरी रोशनी की एक और चमक उसके गले में प्रवेश कर गई। जरा भी आवाज किए बिना ये शैतान सांप अगले ही पल धीरे धीरे एक बेल पर गिर रहा था। हरे रंग की आकृति घने कोहरे में उतरने से पहले एक पल के लिए रुकी, जो उसके सबसे अच्छे आवरण में बदल गई। यहाँ तक कि अगर केवल कुछ दर्जन मीटर की दूरी पर कोई दूसरा शैतान सांप होता तो भी उसकी दृष्टि बाधित हो जाती, जिससे उसे यहाँ की परिस्थितियों के बारे में पता नहीं चल पाता। कम से कम दस मिनट बीतने के बाद स्काउटिंग के प्रभारी शैतान सांपों का पूरी तरह से सफाया कर दिया गया। जब वह हरी आकृति लॉन्ग हाओचेन के पास फिर से प्रकट हुई तो उससे निकलने वाली हरी रोशनी कुछ हद तक धुंधली लग रही थी। मानसिक ऊर्जा के अत्यधिक व्यय के कारण थक जाने के बाद लॉन्ग हाओचेन ने धीरे धीरे अपनी आंखें बंद करते हुए एक शांत आह भरी। उनके दिमाग में सर्प शैतान दानव भगवान एंड्रोमेलियस दानव देवता स्तंभ एक विशाल इकाई थी। जैसे जैसे वह शांत हुआ, उसकी चेतना बहुत स्पष्ट बनी रही। डेविल स्नैक से लड़ने वाले दसवें सेंट गार्ड पर हमला न करने का कारण अनजाने में दूसरे पक्ष को चेतावनी देने से बचना था। उनके अस्तित्व के बारे में जाने बिना उन्हें रखना निस्संदेह सबसे अच्छा विकल्प था। एक क्षण बाद लॉन्ग हाओचेन ने एक बार फिर अपनी आंखें खोली, खजाने के मामले पर और विचार नहीं किया, बल्कि इस बात पर विचार किया कि उन्हें अपने अंतिम लक्ष्य को कैसे प्राप्त करना चाहिए। यंग एर, मैं तुम्हें वापस भेज रहा हूँ। यहाँ की स्थिति के बारे में सभी को बताएं और उन्हें लड़ाई के लिए तैयार करें। चूंकि मैं अपनी आभा छुपाने में बहुत अच्छा हूँ, इसलिए मैं जांच करूंगा और जब सबसे अच्छा अवसर दिखाई देगा तब हम कार्रवाई करेंगे। डेविल स्नैक गॉड एंड्रोमलियस दलदलों में रहने वाले जादुई जानवरों पर युद्ध छेड़ने के लिए डेविल स्नैक सेना का नेतृत्व कर रहा था और चौसठवें commander great demon hunt squad के लिए यह एक बहुत अच्छा अवसर था। हालांकि लॉन्ग हाओचेन सतर्क था, लेकिन अगर वह इतना अच्छा अवसर गंवा देता तो वह दानव शिकार दस्ते का कप्तान बनने के योग्य नहीं होता। दो सेंट गार्ड्स ठीक होने के लिए लॉन्ग हाओचेन के आदेश पर इटर्नल मेलोडी में गायब हो गए।
चेन यंग, र और मैकडुल को टॉवर ऑफ़ इटर्निटी में वापस भेज दिया गया था और इसलिए लॉन्ग हाओचेन को ज़्यादा जल्दी नहीं थी। उन्होंने कार्य शुरू करने से पहले अपनी क्षीण मानसिक शक्ति को पुनः प्राप्त करने के लिए ठीक होने में समय लिया। अपने अंदर से निकल रही आध्यात्मिक ऊर्जा के उतार चढ़ाव को दूर करते हुए वह युद्ध के मैदान के किनारे की ओर आगे बढ़े। अभी अभी वह घात लगाकर बैठे बाघ की तरह लग रहा था, दिखने में संयमित, लेकिन किसी भी क्षण विस्फोटक शक्ति के साथ हमला करने के लिए तैयार। राक्षसों के प्रति उनकी नफरत उनकी ठंडी अभिव्यक्ति में दिखाई देती थी। बहत्तर राक्षस देवताओं में से एक का सामना करने की कगार पर उसका दिमाग कयर के दृश्य की छवियों से भर गया था और वह खुद दानव स्लेयर रिमूवर से घिरा हुआ था। अनजान में अपने होठों को एक साथ दबाते हुए एक ऐसी भावना भर गई जिसका वर्णन करना मुश्किल है, जो उसके अंदर फैल गई। भले ही प्रकाश की देवी आर्या उसके हाथ में नहीं थी, फिर भी उसके शरीर से तलवार की तेज धार निकली। यहाँ तक कि लोंग हाओचेन का भी अपनी तलवार के इरादे पर पूरा नियंत्रण नहीं था। सौभाग्य से तीव्र होते हुए भी तलवार का यह इरादा केवल स्पंदित था या उसके शरीर के आसपास, और यह बहुत दूर तक नहीं बिखरा। अपनी आँखें बंद करके लोंग हाओचेन ने खुद को इस डर से रोक लिया कि जैसे ही उसने सर्प शैतान दानव भगवान को देखा, वह उससे निकलने वाली अपनी लड़ने की भावना और हत्या के इरादे को रोक नहीं पाएगा। उसने सोचा भी नहीं था कि राक्षसी शक्तियों से दोबारा मिलने का उस पर इतना प्रभाव पड़ेगा। दरअसल उसकी यह हालत इस वजह से थी कि वह लंबे समय से अपनी भावनाओं को दबा रहा था। करियर के अपनी यादें खो देने के बाद लोंग हाओ चेन उस चिंता से भर गई जिसकी कोई अच्छी तरह से कल्पना कर सकता था। एकमात्र व्यक्ति जो उसके दर्द को सबसे अच्छी तरह समझता था वह वह स्वयं था। करियर की अच्छी देखभाल करने के लिए वह केवल अपने आंसुओं को रोककर इस दर्द को अपने दिल में छिपा सकती थी। करियर को सांत्वना देने के लिए उसके चेहरे पर जबरदस्ती मुस्कुराहट लाना, उसकी यादों को वापस पाने में लगातार उसकी मदद करने की कोशिश करना। जैसे जैसे दिन बीतते गए, करियर की स्थिति स्थिर हो गई, लेकिन लोंग हाओचेन को भरने वाला दर्द हर दिन गहरा होता जा रहा था। ऐसा इसलिए था क्योंकि उसे करियर से मिलने की आशा थी जिससे वह बहुत प्यार करता था। यदि उस समय उसके पास अधिक दृढ़ संकल्प होता और उसने तियान क्विन को इस लड़ाई को शुरू करने से जबरन रोका होता, तो शायद ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन दूसरों को कैसे पता चल सकता था कि उस पल उसके दिल में आत्मग्लानि भर रही थी। अभी हालाँकि जिसका वह सामना करने वाला था वह कयर की यादों के नुकसान के लिए जिम्मेदार नहीं था, फिर भी वह एक और शक्तिशाली राक्षस दुश्मन था। उसके हृदय में दबी हुई भावनाओं के कारण वह तुरंत ही विक्षिप्त अवस्था में चला गया। जैसे जैसे दिन बीतते गए, तलवार के इरादे के बारे में उसकी समझ गहरी होती गई, उसकी भावनाएँ और तलवार का इरादा एक हो गए, जिससे वह इस स्थिति में पहुँच गया। बिना किसी संदेह के इस राज्य में लोंग हाओ चेन निस्संदेह डरावना या बल्कि भयानक था। लेकिन इसी तरह अगर उसे अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए कोई वैध लक्ष्य नहीं मिलता, तो उसके दिमाग पर बहुत बड़ा आघात होता। ये बल से संबंधित नहीं था, सीधे उसके मानस से निकला था। चुपचाप युद्ध के मैदान में पहुँचते हुए लोंग हाओ चेन ने खुद को जहरीली धुंध में छिपा लिया।
अंत में उनका आत्मनियंत्रण बेहद मज़बूत था और पुनर्प्राप्ति के थोड़े से समय के बाद वह केवल अपनी भावनाओं के उछाल को नियंत्रित करने में कामयाब रहे। उसने धीरे धीरे अपनी आँखें खोलकर युद्ध के मैदान की सीमाओं से बाहर झांका। पहली चीज़ जिस चीज़ पर उसकी नज़र पड़ी वह विशाल दानव देव स्तंभ था। ठीक है, वह निश्चित रूप से एक राक्षस देव स्तंभ था। अतीत में लॉन्ग हाओचेन को पहले ही बहत्तर राक्षसों के अधिपति से संबंधित राक्षस देव स्तंभ का सामना करना पड़ा था। विशेष रूप से दानव देवता सम्राट की ओर से उसे भारी आश्चर्य हुआ, इसलिए उसने पहली नज़र में ही उस चीज़ को पहचान लिया। हालाँकि उसकी नज़र कभी एंड्रोमेलियस पर नहीं पड़ी, इस डर से कि इसकी वजह से उसकी उपस्थिति पर ध्यान दिया जाएगा। चुपचाप शांत होकर लॉन्ग हाओचेन ने शांति से युद्ध के मैदान में बदलावों को देखा। इस समय शैतान सर्पों का आक्रमण और अधिक भयंकर होता जा रहा था और फॉरेस्ट बोआ धीरे धीरे अपनी जमीन खो रहे थे। विशाल वन बोआ निश्चित रूप से रक्षा में बेहद कठिन थे, उनके पास अद्भुत ताकत थी, लेकिन जिस तरह कई दुश्मनों के सामने एक नायक की बराबरी नहीं की जा सकती, उसी तरह भेड़ियों के एक झुंड के सामने एक बाघ की बराबरी नहीं की जा सकती। फॉरेस्ट बोआओं की संख्या बीस नहीं थी, वे सांपों के एक बड़े समूह से हार गए थे। शैतान घायल होने पर उन्होंने जल्दी ही दलदल के अंदर खुद को ठीक कर लिया और सर्प शैतान राक्षसों को अपने शरीर का केवल आधा हिस्सा दिखाया। शैतान सांप दलदली जमीन से बिल्कुल भी अप्रभावित लग रहे थे, वे क्रम से आगे बढ़ रहे थे और पीछे हट रहे थे। लगातार लहरों में आक्रामक होने से उसकी गहरी आध्यात्मिक ऊर्जा को सबसे बड़ी सीमा तक प्रेरित किया गया। अक्सर तीन से पांच शैतान सांप एक संयुक्त हमला करते थे, जिसके प्रभाव से फॉरेस्ट बोआस पर एक बड़ा निशान पड़ जाता था। फॉरेस्ट बोआ किंग ने धीमी गति से दहाड़ना शुरू कर दिया, उसी तरह अपनी जाति को भी प्रेरित किया। इस बीच उसका विशाल शरीर छटपटाने लगा, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वह किसी भी क्षण अचानक हमला कर सकता है। देखा गया कि बोस डेल बोस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। यदि यह जारी रहा तो जंगल का बोआ राजा हस्तक्षेप कर सकता है। लेकिन जाहिर है, सांप का शैतान दानव भगवान उसे एक बाघ की तरह देख रहा था और उसे अपनी इच्छानुसार काम नहीं करने दे रहा था, इसलिए हस्तक्षेप से इन दोनों के बीच सीधा टकराव होगा। फिर भी दानव देव स्तंभ के डर से अगर चीजें इस तरह से होती तो इस लड़ाई में कोई रहस्य नहीं होता। लॉन्ग हाओचेन शांत आह छोड़ने से खुद को नहीं रोक सका। सचमुच जल्दी पहुंचना उतना अच्छा नहीं था जितना सही समय पर पहुंचना, और उसके लिए ये समय कुछ ज्यादा ही अनुकूल था। हालांकि सवाल ये बना रहा कि वे फॉरेस्ट बोआ से कैसे बच सकते हैं। सबसे अच्छा परिणाम विनाश होगा, और साथ ही सर्प शैतान दानव भगवान को भागने की अनुमति नहीं दी जा सकती थी। लॉन्ग हाओचेन ने जल्दबाजी नहीं की। ठीक इस समय शांति से देखना सबसे अच्छा विकल्प था। इसके अलावा उनकी योजनाएं अभी तक पूरी तरह से तय नहीं हुई थीं।
फ़िलहाल, जैसे ही उन्होंने फॉरेस्ट बोआ किंग की स्थिति का अध्ययन किया, उन्हें हल्की सी एक अंधेरी गुफा दिखाई दी जो फॉरेस्ट बोआ किंग के पीछे लगती थी। घनी लताओं से घिरी यह गुफा काफ़ी असामान्य थी। ऐसा लग रहा था मानो पूरी गुफा ज़मीन से फैली लताओं के पीछे सुरक्षित थी। ये तब था जब जंगल का बोआ राजा चला गया था कि लॉन्ग हाओचेन ने उसे थोड़ा पहचान लिया था। हो, एक उदास गुर्राहट के साथ जंगल का बोआ राजा फूट फूट कर रोने लगा। मिलानचोली दलदल का ये राजा स्पष्ट रूप से स्थिति को सहन करने में असमर्थ लग रहा था। दुश्मन द्वारा उसकी ही मांद पर हमला करने और उसके लोगों को मारने से उसका गुस्सा समझ में आता था। भले ही दानव देव स्तंभ द्वारा उसे रोके जाने का डर और भी अधिक था, लेकिन ये देखकर कि प्रतिपक्षी उसके अस्तित्व को खतरे में डाल रहा था, उसके पास लड़ने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। फॉरेस्ट बोआ किंग की इस गुर्राहट का तत्काल प्रभाव पड़ा। फॉरेस्ट बोआ सभी रुक गए और तुरंत प्रकाश की कुछ गहरे हरे रंग की गेंदें जिनसे लॉन्ग हाओचेन परिचित था, ने सीधे शैतान सांपों के समूह पर बमबारी की। बोस डेल बोस्क के इस आंदोलन को कुशलतापूर्वक समन्वित और क्रियान्वित किया गया था, क्योंकि एंड्रोमलियस भी अपने अधीनस्थों को इसके खिलाफ निर्देश देने के लिए समय पर ऐसा करने में सक्षम नहीं था। एक तीव्र विस्फोट के साथ अग्रिम पंक्ति में मौजूद पचास से अधिक शैतान सांप तुरंत विस्फोट में फंस गए, हवा में टुकड़ों में बदल गए और दलदल को अपने खून से रंग दिया। अगले ही पल फॉरेस्ट बोआ ने अपनी आंतरिक गोलियाँ उगल दी, वे अचानक उछल पड़े और दुश्मन के बीच में दौड़ पड़े। अपनी अदम्य शक्ति से उन्होंने नागों को बलपूर्वक मजबूर कर दिया। शैतान के लौटने के बाद दलदल में गायब होने से पहले उन्होंने अपनी अपनी आंतरिक गोलियाँ निगल ली। अचानक इस तरह के हिंसक हमले का शिकार होने के बाद सर्प शैतान दानव भगवान एंड्रोमेलियस को अब और अधिक रुकने में असमर्थ महसूस हुआ। ये अपने अधीनस्थों के अभिजात्य वर्ग के कुलीन वर्ग के थे, उनमें से प्रत्येक का जीवन मायने रखता था। पाँचवें और छठे चरण के इन शैतान सांपों को पालना आसान नहीं था, तो वह इस दृश्य के प्रति उदासीन कैसे रह सकते थे? एंड्रोमेलियस के मुँह से एक तेज चीख निकली और वही क्रिया उसके पास खड़ी चार जेलीफिश ने भी की और उन सभी ने अपनी आँखें खोल दी। चार सांप महिलाओं ने अपनी आँखें चौड़ी कर ली, जिससे अलग थलग लॉन्ग हाओचेन ने अनजाने में अपनी आँखें बंद कर ली। खतरा गायब महसूस करने और एक बार फिर अपनी आँखें खोलने के बाद उसने तुरंत एक लंबी सांस ली। दलदल की सतह पर वन बोआ के बीच जो हमला अभी शुरू किया गया था, उनमें से तीन समय पर दलदल में लौटने में विफल रहे। उनके ऊपरी शरीर स्थिर थे और यहाँ तक कि उनके आसपास के दलदलों ने भी हिलना बंद कर दिया था। पेट्रीफिकेशन, ये मेडुसिस की जन्मजात क्षमता है और शैतान सांपों द्वारा उपयोग की जाने वाली सबसे भयानक क्षमताओं में से एक है। यहाँ तक कि सर्प शैतान दानव भगवान एंड्रोमेलियस का भी इस पर कोई नियंत्रण नहीं था, क्योंकि यह मेडुसिस की विशेषज्ञता है। शैतान सांप स्वाभाविक रूप से इतना अच्छा अवसर नहीं जाने देंगे और एक झटके में तीन डरे हुए वन आ उनके हमलों के तहत टुकड़े टुकड़े हो गए और एक क्षण बाद उनकी जान चली गई।
जंगल का बोआ राजा भी हमले का विषय था। तीन जेलीफिश में से दो ने फॉरेस्ट बोआ को निशाना बनाया था, जबकि सबसे लंबा फॉरेस्ट बोआ किंग के पीछे गया था, उसे हस्तक्षेप करने से रोकने के सरल लक्ष्य के साथ। अध्याय चार सौ सैंतीस देव दानव रूपांतरित भाग एक। वन बोआ राजा अचानक हुए भयानक हमले से हिल गया। उसके सामने ज़मीन पर सांप की खाल फैली हुई थी, जो चुपचाप दलदल में धंस रही थी। यहाँ तक कि जंगल के बोआ राजा जैसा ताकतवर व्यक्ति भी मेडुसा के पेट्रिफिकेशन कौशल के खिलाफ एक हताश भागने की योजना का सहारा लेने में ही सक्षम था। लॉन्ग हाओ चेन गुप्त रूप से आश्चर्यचकित था, ये समझकर कि अगर उसे एंड्रोमेलियस के खिलाफ जाना था तो उसका सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य वे मेडुसा होंगे। यू ये की चेतावनी सचमुच सही थी। खतरे के स्तर में ये जेलीफिश एंड्रोमेलियस से भी आगे निकल गई। ऐसा नहीं था कि ये मेडुसा स्वयं इतने शक्तिशाली थे। उसकी पेट्रीकरण क्षमता संभवतः लॉन्ग हाओ चेन जैसे भगवान के चुने हुए को पूरी तरह से भयभीत नहीं कर पाएगी। लेकिन उस पेट्रीफिकेशन से केवल कमज़ोर और धीमा होना भी एक घातक झटका होगा। मेडुसस की आँखों को टालना पड़ा, अन्यथा किसी का शरीर पूरी तरह से नष्ट हो जाता। और इसके अलावा मेडुसा की आँखें एक प्रकार की पेट्रीफिकेशन लेजर किरण को फायर कर सकती हैं, जो किसी लक्ष्य को मारने पर उसे भयभीत भी कर सकती है। निस्संदेह इस कौशल का उपयोग करने से मेडुसा की आध्यात्मिक ऊर्जा पर भी भारी असर पड़ा। कम से कम क्रमिक रूप से इसे ढालना संभव नहीं है, और साथ ही सामान्य समय में उन्हें अंधा माना जा सकता है, वे चाहे तो अपनी आँखें खोलने में असमर्थ हो सकते हैं। एंड्रोमलियस ने जंगल के बोआ राजा की ओर अपनी उंगलियाँ दिखाते हुए धीमी दहाड़ लगाई। फिर उसके माथा धीरे धीरे फैलते गए और बचाव करते रहे दलदल में बोआज डेल बोस्क। ये स्पष्ट था कि उनके भाइयों की लड़ाई में शैतान सर्प अंततः विजयी हुए थे। अपना आखिरी शक्तिशाली हमला शुरू करने के बाद उन सामान्य वन बोआओं को अब ज़्यादा खतरा नहीं रह गया था। वे केवल एक और मौके के लिए दलदल के अंदर इंतज़ार कर सकते थे। और उन्हें जो उम्मीद थी वह स्पष्ट रूप से उनके दो राजाओं, शैतान सांप राजा एंड्रोमेलियस और वन बोआ राजा के बीच लड़ाई थी। फॉरेस्ट बोआ किंग को कमज़ोर करने के लिए एंड्रोमलियस बेशक अपने ही कुल के लोगों का उपयोग कर सकता था, लेकिन उसके द्वारा पहले ही खोए हुए अधीनस्थ कम नहीं थे, और इसके अलावा वह फॉरेस्ट बोआ किंग के खिलाफ बदला लेने के लिए अपनी ताकत का उपयोग करना चाहता था। अपने अंतिम हत्या के हथियार दानव देव स्तंभ के अस्तित्व के साथ उसे पूर्ण विश्वास था। वास्तव में दानव देव स्तंभ के प्रत्येक उपयोग में उसकी अपनी जीवन ऊर्जा ईंधन के रूप में काम करेगी। इस बार उनका निशाना न सिर्फ़ यहाँ का खजाना था, बल्कि boa king of the forest की आंतरिक गोली और शरीर भी था। ये सभी महान खजाने थे और वे उसके उपभोग के लिए थे। एंड्रोमेलियस के पास नौवें चरण को तोड़ने की कम से कम सत्तर प्रतिशत संभावना थी।
दहाड़ के बीच जंगल के बोआ राजा ने अपनी आँखें एंड्रोमेलियस पर टिका दी, उसका क्रोध उसकी आँखों में दिखाई दे रहा था। कुछ अर्थों में वे सभी नाग जाति के थे, फिर भी अभी वे नश्वर शत्रुओं के समान थे। एंड्रोमेलियस का आंकड़ा पहले से ही विशाल था, लेकिन जंगल के बोआ राजा की तुलना में यह अभी भी फीका था। चून की दो महान शक्तियाँ मौत से लड़ने की कगार पर थीं। लॉन्ग हाओचेन ने अपनी उपस्थिति को छिपाने के लिए और भी अधिक सावधानी बरती। उसके लिए जो युद्ध होने वाला था वह अत्यंत मूल्यवान सामग्री थी। वह हमेशा ये जानना चाहता था कि एक दानव देवता अपने दानव देवता स्तंभ का अधिकतम शक्ति से उपयोग करते समय कितनी शक्ति का प्रयोग कर सकता है। और इस सवाल का जवाब अब इस पड़ाव पर आने वाला था। शैतान सर्प देवता एंड्रोमेलियस ने लगातार चिल्लाते हुए अपने सर्प भाले को आगे बढ़ाया। शैतान सांप भी चिल्लाए और उनके पक्ष में केवल चार मेडुसा शांत रहे, दानव देवता स्तंभ के किनारे खड़े रहे, शांति से वन बोआ राजा की दिशा का सामना कर रहे थे। ये चार जेलीफिश चार विशाल जादुई तोपों की तरह थीं। कौन जानता था कि वे फिर कब गोली चलाएँगे। एंड्रोमेलियस ने दोनों हाथों में सांप के भाले एक साथ ऊँचे उठाए और उनका धीमा मंत्र धीरे धीरे अधिक गूंजने लगा और कानों में ऊँचे स्वर में बजने लगा। उसके पीछे बहत्तरवां दानव देव स्तंभ खड़ा था, लेकिन ऐसा लग रहा था। इस बिंदु के बारे में सोचते हुए लॉन्ग हाओचेन की आँखों में अचानक अभिव्यक्ति बदल गई। हालाँकि बहुत जल्दी ही वह सामान्य स्थिति में आ गए। तुरंत उस विशाल दानव देवता स्तंभ के शीर्ष पर एक बड़ी सांप की मूर्ति जीवंत हो उठी। एक काली छाया कहीं से प्रकट हुई, शांति से सर्प शैतान दानव भगवान के शरीर से चिपकी हुई। लॉन्ग हाओचेन की पुतलियाँ अचानक फैल गईं। अपने आश्चर्य के कारण उसने देखा कि उस छाया को आत्मसात करने के बाद सर्प शैतान दानव भगवान एंड्रोमेलियस अप्रत्याशित रूप से आश्चर्यजनक गति से बढ़ गया। उसके शरीर की आभा ने भी आकार और शक्ति प्राप्त कर ली। वह विशाल आभा उसकी रक्त वाहिकाओं से उत्पन्न हुई प्रतीत होती थी, लेकिन यह एक असाधारण ऊर्जा प्रतीत होती थी जो इस दुनिया से संबंधित नहीं थी। आठवें चरण में उनकी शक्ति चरम पर रही, लेकिन उनके ओरोरा की तीव्रता इसने नौवें चरण की शक्ति को भी पार कर लिया। दूर से सर्प शैतान दानव देवता एंड्रोमेलियस पूरी तरह से अपने दानव देवता स्तंभ में विलीन हो गया प्रतीत होता था, और यहाँ तक कि उसके हाथों में सांप के भाले भी लंबे होते जा रहे थे। फॉरेस्ट बोआ किंग लगातार दहाड़ता रहा और उसकी पीठ पर तीन सुनहरी चमक और भी अधिक चमक उठी। उसके शरीर से जेड रंग की चमक के घेरे फैल गए, जो आश्चर्यजनक गति से अंधेरे सार को हवा में फैला रहे थे, जिसका स्थान जीवन और मृत्यु की गंध वाले दो प्रकार के प्राथमिक कण उतार चढ़ाव ने ले लिया। दलदलों में जहर हवा में और भी सघन हो गया, जहर की अम्लीय वर्षा होने लगी। जैसे ही एंड्रोमेलियस पर जहरीली बारिश हुई, हल्के धुएँ के साथ झुनझुनी की आवाज स्पष्ट रूप से सुनी जा सकती थी। इससे हमले से जुड़े बड़े खतरे का अंदाजा बखूबी लगाया जा सकता है।
इससे निपटना वास्तव में बहुत आसान नहीं था। अपनी ताकत के नौवें चरण तक पहुँचने के साथ, फॉरेस्ट बोआ किंग पहले से ही अपने आसपास के वातावरण को बदलने और नियंत्रित करने में सक्षम था। यह एक प्रकार की निपुणता का कौशल था, लेकिन प्रत्यक्षतः फॉरेस्ट बोआ किंग अभी भी शाही अधिकार क्षेत्र स्थापित करने में सक्षम नहीं था। राया सिएरा किंग के लिए भी यही सच था, जिसका लॉन्ग हाओचेन के समूह ने पहले सामना किया था। जो ज्ञात है, उसके अनुसार किसी डोमेन को वास्तव में नियंत्रित करने के लिए कम से कम नौवें चरण के तीसरे रैंक पर होना आवश्यक है। दूसरे शब्दों में, आध्यात्मिक ऊर्जा की तीन सौ शून्य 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 इकाइयों से अधिक। और किसी डोमेन को नियंत्रित करने में सक्षम कोई भी शक्ति, चाहे वह टेंपल अलायंस से हो या राक्षसों से, एक असाधारण अस्तित्व है। शैतान सर्प देवता को स्पष्ट रूप से बहुत दर्द सहना पड़ा, जिसे उसकी गगनभेदी दहाड़ में सुना जा सकता था। उसकी सूजन वाली आकृति, जो पहले से ही लंबी थी, सीधे जंगल के बोआ राजा के लिए थी। दानव देव स्तंभ ने उसे बढ़ावा दिया, ये कुछ ऐसा था जो सभी दानव देवताओं के पास था, साथ ही बहत्तर दानव देवताओं के लिए विशेष क्षमता थी, जिसे दानव देवता रूपांतरित कहा जाता था। दानव देवता रूपांतरित अवस्था में एक दानव देवता की आभा और ताकत में भारी वृद्धि होगी। उसकी आध्यात्मिक ऊर्जा अत्यंत भयानक स्तर तक बढ़ जाएगी। उदाहरण के लिए, वर्तमान सर्प शैतान दानव भगवान एंड्रोमेलियस अभी भी आंतरिक आध्यात्मिक ऊर्जा में आठवें चरण के शिखर पर था, लेकिन उसकी बाहरी आध्यात्मिक ऊर्जा पहले से ही नौवें चरण पर थी। प्रत्येक अलग अलग दानव देव स्तंभ के साथ अलग अलग क्षेत्र और प्रवर्धन की डिग्री आई। इससे कोई कल्पना कर सकता है कि अगर दानव देवता सम्राट अपने दानव देवता स्तंभ के रूपांतरित दानव देवता को पूरा कर लेते तो आतंक की सीमा क्या होती। जैसे ही दो विशाल सर्प भाले सीधे जंगल के बोआ राजा पर लक्षित किए गए, हवा में एक तीव्र तात्विक विस्फोट हुआ। वास्तव में, नौवें चरण के वन राजा बोआ के नियंत्रण में आसपास के तात्विक उतार चढ़ाव को तितर बितर कर दिया गया था, लेकिन वह दानव देव स्तंभ से निकलने वाले तात्विक सार को तितर बितर करने में असमर्थ थे। एंड्रोमलियस ने खुद को अपने राक्षस देवता स्तंभ के अनुरूप बना लिया, ताकि वह खुद को प्रभावित होने दे। जेड और ब्लैक हवा में टकराए, जिससे अतुलनीय तीव्रता का विस्फोट हुआ, जिससे आसपास के सभी दलदल नष्ट हो गए। प्रचंड आघात तरंगे तितर बितर हो गईं, जिससे अम्लीय वर्षा दूर हो गई। अपर्याप्त आध्यात्मिक ऊर्जा वाले या समय पर चकमा नहीं देने वाले कुछ शैतान सांप भी इसमें फंस गए और चिल्लाने लगे, उन्हें एक क्षण के लिए सुना जा सकता था। ऐसा प्रतीत होता है कि यह जंगल के बोआ राजा द्वारा जानबूझकर किया गया था। मेलांचोली दलदलों के शासक के रूप में उनके पास आत्म सुरक्षा के कई साधन थे। जब इस शक्तिशाली प्राणी ने अपनी शक्ति जारी की तो यह एक राक्षस देवता के खिलाफ भी कोई कमजोरी नहीं दिखाएगा। एंड्रोमेलियस और फॉरेस्ट बोआ किंग के बीच लड़ाई बहुत सरल और सीधी लग रही थी, और फॉरेस्ट बोआ किंग का विशाल शरीर सभी शैतान सांपों के सामने बेतहाशा उजागर हो गया था। इसका निर्माण 60 मीटर से अधिक की भयानक लंबाई तक पहुँच गया, और इसके शरीर का सबसे मोटा हिस्सा 5 मीटर व्यास तक पहुँच गया। ये पहले से ही इतना विशाल भयानक राक्षस था। दानव देव स्तंभ से प्रोत्साहन मिलने के बाद भी एंड्रोमेलियस अभी भी उसकी तुलना में फीका था।
दोनों शक्तियों का गठन विशाल था और दोनों बाहरी आध्यात्मिक ऊर्जा का उपयोग करने में भी उत्कृष्ट थे। लाल और जेड आध्यात्मिक ऊर्जा ने एक दूसरे को पागलपन से निगल लिया। प्रत्येक टकराव में दो ताकतवर लोग कराहने जैसी आवाज़ निकालते हैं। लॉन्ग हाओचेन कुछ आश्चर्य से भरकर चुपचाप दूर से देख रहा था। वह पहले से ही निश्चित था कि भले ही वह और उसके साथी सहयोग करें और उन दोनों में से केवल एक पर ध्यान केंद्रित करें, उनकी जीत की संभावना 33 प्रतिशत से अधिक होगी। ये नौवें चरण के बिजली घर की ताकत थी। यह आसपास के इलाके में बदलाव लाने के लिए भी पर्याप्त था। यदि अधिकांश हवाई शौक तरंगों को पुनर्निर्देशित करने के लिए एंड्रोमलियस का इच्छुक प्रयास नहीं होता तो ये बहुत संभव था कि यहाँ रहने वाले शैतान सांपों में से कोई भी जीवित नहीं बच पाता। इसलिए उसे रोकने के लिए उसे अंदर आना पड़ा। आकाश में एक असीम चमक बढ़ती रही और बहुत घना जहरीला कोहरा अप्रत्याशित रूप से युद्ध से दूर चला गया। हल्के हल्के सूरज की रोशनी के निशान देखे जा सकते थे। ताकत। लॉन्ग हाओचेन प्रशंसा में चिल्ला रहा था, स्वाभाविक रूप से इस प्रशंसा को जंगल के बोआ राजा की ओर निर्देशित कर रहा था। हालाँकि जंगल का बोआ राजा एक जादुई जानवर है, फिर भी कोई इसे ज़्यादा नहीं आंक सकता। बहुत स्पष्ट रूप से, युद्ध की शुरुआत से, वह हवा में आध्यात्मिक ऊर्जा की गूंज को निर्देशित करके एंड्रोमेलियस को उकसाने वाला एकमात्र व्यक्ति था। और एंड्रोमेलियस के पास ऐसा करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था, क्योंकि उसके लिए अपने कुलों के लोगों को उसके हमलों से होने वाले नुकसान को रोकने का यही एकमात्र तरीका था। हालाँकि, हवा में जहर फैल गया था, और परिणामस्वरूप सूरज की रोशनी की उपस्थिति शैतान सर्प भगवान के अंधेरे तत्व के लिए भारी कमज़ोरी का एक स्पष्ट स्रोत थी। जिस समय सूरज की रोशनी उन पर पड़ी, जंगल के बोआ राजा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन सब शैतान दानव देवता आग में जल रहे थे, जिसका उनके दानव देवता स्तंभ के साथ विलय में कुछ कमज़ोर होने का प्रभाव था। वास्तव में, यदि यह बाहरी दुनिया होती तो उस समय जब दानव देवता अपनी शक्ति से प्रस्फुटित होते तो उनके दानव देवता स्तंभ स्वाभाविक रूप से कुछ काले बादल उत्पन्न करते जो सूर्य के प्रकाश को बाधित करते। लेकिन अभी फॉरेस्ट बोआ किंग स्पष्ट रूप से अपने प्रतिद्वंद्वी को यह मौका नहीं देगा। सभी लोग इस युद्धभूमि को छोड़ दें। शैतान सर्प देवता अभी भी वन बोआ राजा से टकरा रहा था और उसका पीछा कर रहा था। जब उसके हाथों में सर्प भाला आया तो उसने अपने प्रतिद्वंद्वी पर दो गहरे निशान छोड़ दिए। इसी समय उसने क्रोध में अपने मातहतों के प्रति ये शब्द चिल्लाए। अध्याय चार सौ अड़तीस दानव देवताया रूपांतरित भाग दो। शैतान सांप जल्दी से पीछे हट गए और युद्ध छोड़ते समय जहरीली धुंध में प्रवेश कर गए। केवल चार मेडुसा बचे थे, जो दानव देव स्तंभ के पीछे छिपे हुए थे। एक अवसर, लॉन्ग हाओचेन की आँखें लगभग एक पागल की तरह चमक रही थीं।
उन्होंने अब दो महान शक्तियों के बीच टकराव नहीं देखा, जो उन्होंने सोचा था कि यह एक निर्विवाद रूप से दुर्लभ अवसर था, जो कि उनके द्वारा लिए गए दानव हंट स्क्वाड के मिशन को पूरा करने के अवसर के साथ जोड़ा गया था। उसकी आकृति टिमटिमाती हुई जहरीली धुंध में लौट आई। लॉन्ग हाओचेन ने अपने साथियों को नहीं बुलाया, इस बार ज़रूरी नहीं कि बहुत से लोग अच्छे के लिए ही हों। वो ये भी चाहता था कि दूसरे लोग अपनी ताकत बचाए रखें, इसलिए उसने शिकार करने के लिए अकेले जहरीली धुंध में प्रवेश करना चुना। एक शक्तिशाली पवित्र आभा जारी करने से बचने के लिए उन्होंने प्रकाश की देवी एरिया का उपयोग नहीं किया। उसके दाहिने हाथ में रिपलिंग लाइट थी और उसकी इंद्रियाँ भागते हुए शैतान सर्पों के स्थान को महसूस करते हुए सचेत हो गईं। शैतान सांप इस समय पूरी तरह से अपनी सूंघने की क्षमता पर निर्भर थे, लेकिन जहरीली धुंध से भरी इस जगह में ये स्पष्ट रूप से कमज़ोर हो गई थी। लॉन्ग हाओचेन ने बहुत तेज़ी से एक शैतान सर्प की पीठ को टटोला और उसके हाथ में तलवार थमा दी, जिससे प्रकाश की एक चमक पैदा हुई और उसने तुरंत शैतान सर्प की खोपड़ी को छेद दिया। लॉन्ग हाओचेन की तलवार का इरादा कुछ ऐसा था कि अहबाओ ने भी उसका सामना करने की हिम्मत नहीं की, इसलिए शैतान सर्पों के बारे में बात करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। लड़ाई का इरादा जिसे रोक दिया गया था वह बढ़ गया, क्योंकि लॉन्ग हाओचेन पूरी तरह से अपनी इंद्रियों से प्रेरित था। हर बार जब वह कोई चाल चलता तो दानव स्वीपिंग फ्लैश के साथ सबसे सरल हमले के पैटर्न का उपयोग करते हुए उसका स्थान तुरंत बदल जाता था। तलवार के इरादे के साथ मिलकर डेमन स्वीपिंग फ्लैश ने एक आदर्श मैच बनाया, प्रत्येक हमले के साथ एक शैतान सर्प को बिना किसी हिचकिचाहट के मार डाला। इससे भी अधिक भयानक बात यह है कि लॉन्ग हाओचेन की तलवारों के सिर में छेद होने से सभी शैतान सांप मर गए, उन्हें चिल्लाने का भी मौका नहीं मिला। कभी कभी छोटी छोटी आवाज़ें सुनाई देती थीं, लेकिन गले में छेद हो जाने के कारण आवाज़ें बंद हो जाती थीं, जिससे उसका मालिक डर जाता था। और लॉन्ग हाओ चेन सिर्फ़ शैतान सांपों के साथ हस्तक्षेप नहीं कर रहा था, बॉसडेल बोस के बारे में मत भूलिए जो दलदल में डूब गया था। फॉरेस्ट बोआ घुसपैठियों से सख्त नफरत करते थे। जिस क्षण शैतान सांप राजा ने शैतान सांपों को पीछे हटने का आदेश दिया, फॉरेस्ट बोआ राजा ने भी अपने कबीले के लोगों को उनका पीछा करने का आदेश देने के लिए अपने तरीकों का इस्तेमाल किया। परिणामस्वरूप शैतान सांप जिनकी दृष्टि अस्पष्ट थी, वन बोआ द्वारा भोजन के लिए उनका शिकार किया गया। जबकि लॉन्ग हाओचेन की इंद्रियाँ चरम पर थीं, वह निश्चित रूप से शैतान सर्पों की वर्तमान स्थिति को समझ सकता था। जहरीली धुंध में अंधेरे तत्व की आध्यात्मिक ऊर्जा का उछाल एक के बाद एक बहता रहा। ये शैतान सर्पों द्वारा शुरू किया गया जवाबी हमला था। हालाँकि धुंध को तितर बितर करने के लिए राक्षस देव स्तंभ के बिना उनकी लड़ने की ताकत काफ़ी हद तक कम हो गई, जिससे उनका समन्वय अकेला रह गया।
एक पल के लिए इन शैतान सर्प कुलीनों को विनाशकारी विनाश का विषय कहा जा सकता है। मिलानचोली दलदल अंततः बोआज के नियंत्रण में एक क्षेत्र था जंगल का, जिसे उसका क्षेत्र, उसका घर कहा जा सकता है। जंगल का बोआ राजा न जाने कितने समय से इस स्थान पर शासन कर रहा था, इस हद तक कि राजा राया सिएरा भी ताकत में उससे आगे निकलकर एक संप्रभु के रूप में अपनी स्थिति हासिल नहीं कर सका। हालाँकि शैतान सर्प देवता एंड्रोमेलियस का दबदबा था, लेकिन उसके खिलाफ जीत हासिल करना इतना आसान काम नहीं था। ये कहा जा सकता है कि जब ये साधारण वन बोआ दलदल में गिरे तो एंड्रोमेलियस पहले से ही वन बोआ राजा के जाल में फंस गया था। अभी, जबकि एंड्रोमेलियस अपने दानव देवता स्तंभ के साथ एक हो गया था, दानव देवता रूपांतरित अवस्था में उसकी धारणा सामान्य से बहुत अधिक थी। उसके कुल के लोगों की चीखें स्वाभाविक रूप से उसके कानों तक पहुँचती थीं, लेकिन अब जब वह जंगल के बोआ राजा के खिलाफ एक भयंकर लड़ाई में फंस गया था और उनकी लड़ाई पहले से ही अपने चरम पर थी, तो वह इसके बारे में कुछ भी करने में असमर्थ था। वह बस जंगल के बोआ राजा पर भयंकर हमला कर सकता था। किसी के पास ये स्वीकार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था कि रूपांतरित दानव भगवान एंड्रोमेलियस की स्थिति काफी गंभीर थी। इस अवस्था में उसका शरीर जंगल के बोआ राजा से जरा भी कमतर नहीं था और उसके हाथों में शक्तिशाली हथियार थे। जंगल के बोआ राजा के शरीर पर लगे घाव लगातार बढ़ते रहे और हालाँकि एंड्रोमेलियस के लिए भी आसान समय नहीं था, फिर भी उसकी ठीक होने की गति उसके दुश्मन से कहीं अधिक थी। और इसके अलावा उसके पास अभी भी सहायक थे। दूर स्थित दानव देव स्तंभ के पीछे बिना किसी आवाज के चार जोड़ी सफेद आंखें खुल गईं और प्रकाश की आठ सफेद किरणें एक झटके में फॉरेस्ट बोआ किंग के शरीर से टकरा गईं। अचानक जंगल के बोआ राजा का पूरा शरीर अकड़ गया और उन्मत्त चक्कर लगाने लगा। इसके साथ ही पेट्रीफिकेशन के प्रभाव का विरोध करते हुए उसकी सांप की खाल की एक और परत निकल गई। इससे निस्संदेह एंड्रोमेलियस के हमलों की तीव्रता कम हो गई। एंड्रोमेलियस एक अवसर कैसे जाने दे सकता था? उसकी आंखें खून से नहाई हुई थीं और उसके हाथों में ले ऊंचे थे। उस विशाल और लचीले शरीर के बावजूद वह नब्बे डिग्री का कोण बनाने के करीब था। दो भालों से जुड़ा एक मजबूत काले रंग का अंधेरा सार, इससे पहले कि वे जंगल के बोआ राजा के शरीर पर भयंकर प्रहार करते, कुछ गहरे हरे रंग का खून सभी दिशाओं में उड़ गया। गुस्से में चिल्लाते हुए जंगल के बोआ राजा ने अपनी पूरी ताकत से चिल्लाया, बड़ी मुश्किल से एंड्रोमेलियस से कुछ दूरी बनाए, लेकिन कोई भी उसके शरीर पर कुछ काली रोशनी को स्पष्ट रूप से देख सकता था। उस विशाल घाव में गंभीर जंग के निशान थे। आर्ग फॉरेस्ट बोआ किंग बिल्कुल क्रोधित था और उसकी जेड रंग की आंखों से लगभग आग की लपटें निकल रही थीं। एक मीटर व्यास वाला एक भयानक हरे रंग का प्रक्षेप्य दागा गया, जो सीधे एंड्रोमेलियस से टकराया। चूंकि यह व्यक्ति अपना सर्वश्रेष्ठ कर रहा था, एंड्रोमेलियस के मन में एक विचार उठा, क्योंकि उसके शरीर ने एक क्षैतिज मोड़ लिया। वह नौवें चरण के पावरहाउस की आंतरिक गोली थी। हालांकि वह इसे लेना चाहता था, लेकिन अगर जंगल के बोआ राजा के नियंत्रण में यह वस्तु उसके शरीर को कुचल देती, भले ही वह अधिक मजबूत होती, तो यह उसके लिए प्रतिकूल तरीके से समाप्त हो सकती थी।
जैसे ही उसने यह मोड़ लिया, एंड्रोमेलियस के शरीर से एक गहरा सुनहरा रंग चमकने लगा। जैसे ही उसने अपने हाथ में भाला उठाया, उसके बगल में एक प्रतिबिंब दिखाई दिया, कोई तीखी सिसकारी नहीं। यह ऊंचाई में लगभग उसके शरीर के समान था, सीधे उस आंतरिक गोली की ओर जा रहा था। लेकिन आगे एक अजीब दृश्य हुआ। मूल रूप से क्रोधित जंगल के बोआ राजा ने अचानक एक बोधगम्य रूप प्रकट किया। उसकी दबंग आंतरिक गोली ने वास्तव में हवा में चक्कर लगाया, और इसका लक्ष्य एंड्रोमेलियस नहीं था, बल्कि सीधे राक्षस देव स्तंभ था। एंड्रोमेलियस ने बहुत आश्चर्य दिखाया, लेकिन अगले ही पल उसकी आँखों में अचानक तिरस्कार के भाव प्रकट हो गए। जंगल का बोआ राजा उसके खिलाफ साजिश रच रहा था, लेकिन क्या वह भी वैसा ही नहीं कर रहा था? टकराना। उदासी का पूरा दलदल जोर से हिल गया और बहत्तरवें दानव देव स्तंभ से एक तीव्र विस्फोट हुआ। उसके भीतर एक प्रचंड हरी और काली रोशनी खिल उठी। इस बार जंगल के बोआ राजा ने गलत गणना की। वह शुरू से ही जानता था कि उसके खिलाफ असली खतरा एंड्रोमेलियस नहीं था, बल्कि यह खंभा था जिसे वह लाया था। लेकिन वह ये भी स्पष्ट रूप से समझ गया था कि हमला करने का अवसर ढूंढना किसी भी तरह आसान नहीं होगा। उसने ऐसा व्यवहार किया मानो वह एंड्रोमेलियस के विरुद्ध क्रोधित हो और आंतरिक गोली मार दी। यह अत्यंत दुर्लभ अवसर पाकर वह चौतरफा हमला कैसे नहीं कर सकता था। उनके दृष्टिकोण से जबकि दानव देव स्तंभ नष्ट हो गया था, एंड्रोमेलियस इसके बाद केवल हार में ही मर सकता था। हालाँकि उन्होंने कुछ गलत अनुमान लगाया, दानव देव स्तंभ के पास मौजूद ताकत का उनका अनुमान। उस हिंसक विस्फोट में जंगल के बोआ राजा का शरीर अचानक जोर से कांपने लगा, मानो उसमें मलेरिया के लक्षण हो। उसकी आंतरिक गोली आश्चर्यजनक गति से उस पर वापस उछली, लेकिन उसमें मौजूद जेड लाइट गहरा हो गई। इतना ही नहीं, बल्कि फॉरेस्ट बोआ किंग पर चमकने वाली चमक भी कम हो गई। एक बार फिर उस पर हमला करने से पहले एंड्रोमलियस और अधिक हँसी के साथ गरजा। इस दौरान उससे पैदा हुआ प्रतिबिंब हर बात को नजरअंदाज करता रहा और हमले करता रहा। वह इतने बड़े अवसर को हाथ से जाने नहीं देने वाला था। मानव जाति और दानव जाति के इतिहास में दानव देवता के मारे जाने की स्थिति कई बार आई, लेकिन दानव जाति की रक्षा करने वाले बहत्तर दानव देव स्तंभ कभी नष्ट नहीं हुए। यहाँ तक कि किसी दैवीय उपकरण ने भी इन राक्षसी खजानों को कभी नष्ट नहीं किया है। फॉरेस्ट बोआ किंग की आंतरिक गोली की तो बात ही छोड़ दें। इस गलती के बाद जंगल के बोआ राजा को उसकी आंतरिक गोली से लगे हिंसक झटके के कारण एक हिंसक प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ा, जिससे वह बेहद कमजोर स्थिति में आ गया। सर्प शैतान दानव देवता एंड्रोमेलियस ने इसका फायदा उठाया और बेतहाशा हमले शुरू कर दिए। एक पल के लिए जंगल के बोआ राजा का शरीर लगातार क्षतिग्रस्त होता रहा, वह विरोध करने में कुछ हद तक असमर्थ दिख रहा था। ताकत के संदर्भ में फॉरेस्ट बोआ किंग को मूल रूप से पूर्ण लाभ होना चाहिए था। आखिरकार नौवें चरण और आठवें चरण के शिखर के बीच का अंतर एक अविश्वसनीय अंतर से मेल खाता है, और फॉरेस्ट बोआ किंग का इस पर पूरा नियंत्रण था।
क्षेत्र का मौलिक सार। हालाँकि अकेले दानव देव स्तंभ ने बहुत अधिक उपयोगिता दिखा। ए इसने न केवल शैतान नाग देवता को मौलिक सार में एक शक्तिशाली बैकअप दिया, बल्कि इसकी बाहरी आध्यात्मिक ऊर्जा को एक लाख इकाइयों से भी अधिक बढ़ा दिया। इससे दोनों पक्षों के बीच दूरियाँ कम हो गईं। जंगल का बोआ राजा अपनी पिछली योजनाओं में पहले से ही सफल था और इससे उसका आत्मविश्वास बढ़ने लगा, इस हद तक कि उसने अपनी आंतरिक गोली को दानव देव स्तंभ के कारण दुष्प्रभाव प्राप्त करने के साथ एक घातक गलती की, जिससे उसे पूर्ण नुकसान हुआ। हालाँकि ठीक पहले दानव देव स्तंभ के विरुद्ध इन पिल की बमबारी बेकार साबित नहीं हुई। कम से कम पीछे छिपी चार जेलीफिश झटके की लहरों के कारण दलदल में गिर गईं, जिससे उनके मुँह और नाक से खून निकलने लगा। तेजी से चढ़ने के बावजूद वे दलदल में फंसने से बचे रहे। हालाँकि मेडुसिस के पास काफी जबरदस्त क्षमताएँ थीं, फिर भी वे अंततः छठे चरण के शैतान सांप ही थे। आंतरिक गोली की आक्रामक शक्ति पूरी तरह से दानव देव स्तंभ द्वारा प्राप्त की गई थी, लेकिन आध्यात्मिक ऊर्जा शक्ति का भयानक उछाल जो एक निश्चित सीमा तक फैल गया, फिर भी इन चारों को घायल कर दिया। अचानक रुकने से पहले हरे रंग की एक हल्की सी चमक आई। यह अचानक हलचल और रुकना बहुत अजीब लग रहा था, और जिस स्थान पर वह रुका था वह चार जेलीफिश के कब्जे वाले क्षेत्र का केंद्र था। तुरंत वह हरा रंग एक बवंडर में बदल गया, जो अनगिनत हरे घेरों में फूट गया। एक फुसफुसाहट के साथ वे चारों जेलीफिश तुरंत चिल्ला उठी। इस समय आध्यात्मिक ऊर्जा के तीव्र उतार चढ़ाव के कारण उनमें अपनी आँखें खोलने की हिम्मत नहीं हुई, जिसके कारण वे चक्कर की स्थिति में आ गए। क्या होगा अगर डरावनी किरणें उसके साथियों पर पड़े? वास्तव में यहाँ तक कि स्वयं जेलीफिश भी पेट्रीफाइंग किरणों से प्रतिरक्षित नहीं थीं। हालाँकि ये मेडुसा अभी भी छठे चरण के पावरहाउस थे। हरे हमलों का विरोध करने के प्रयास में उनके सिर पर सांप के बाल उन्मत्त रूप से हिल रहे थे। हालाँकि हरी रोशनी के संपर्क में आने पर उसके बालों के सभी सांप टुकड़े टुकड़े हो गए, जो उसकी चीख का कारण था। वह उनके शरीर का एक हिस्सा था। अध्याय चार सौ उनतालीस देव दानव रूपांतरित भाग तीन। अचानक उसके पीछे चीखें सुनाई दी। शैतान सर्प भगवान एंड्रोमेलियस ने अवचेतन रूप से पीछे देखा। यह नजर उदासीन लग रही थी, लेकिन इसके कारण अगले ही पल वह भय से पीला पड़ गया। दैत्य देव स्तंभ के अवरोध के कारण वह उस हरे प्रकाश का स्वरूप स्पष्ट रूप से नहीं देख पा रहा था। अपने विचार क्रम में उन्होंने स्वाभाविक रूप से इसे वन बोआ से जोड़ा, क्योंकि उनसे निकलने वाली आध्यात्मिक ऊर्जा भी उसी रंग की थी। ठीक उसी समय वह जंगल के बोआ राजा के साथ लड़ रहा था, इस तथ्य के साथ कि उसके चारों ओर की आध्यात्मिक ऊर्जा जंगल के बोआ राजा के नियंत्रण में थी, इससे उसकी योजनाओं पर व्यापक प्रभाव पड़ेगा। अंततः चारों जेलीफिश कुछ और सहन करने में असमर्थ हो गईं और उन्होंने अपनी आँखें खोल दी। उनके सांप के बाल प्रकाश में घूम रहे थे और वह तेज आभा उन तक पहले ही पहुँच गई थी। चाहे दानव हो या इंसान, उन परिस्थितियों में कोई भी खुद को बचाना चाहेगा। और आखिरकार वे दुश्मन की स्थिति को भांपने में सक्षम थे, लेकिन जैसे ही उन्होंने अपनी आँखें खोली, उनकी दृष्टि में केवल उन्हीं की तरह के लोग दिखाई दिए।
जबकि उस शानदार हरे रंग की आकृति जिससे वे चकाचौंध करने वाली क्षमताएँ उत्पन्न हुई, वह उसकी दृष्टि से कई मीटर दूर थी, जिससे वह उसकी दृष्टि के क्षेत्र से बाहर हो गया। वे चारों तुरंत भयभीत हो गए, जबकि मेडुसा ने एक दूसरे को मारना शुरू कर दिया। पथरा जाने के बाद उनके शरीर दलदल में डूब गए। चांदग्रीन जेड ने उन्हें दफन होने का मौका भी नहीं दिया। उसने तुरंत चार डरी हुई जेलीफिश को लात मारकर दूर फेंक दिया और उन्हें दूर एक बेल की ओर उड़ते हुए भेज दिया। हरे रंग की चमक के साथ वह दानव देव स्तंभ के पीछे गायब हो गया। अरे, एंड्रोमेलियस क्रोध से चिल्लाया। शैतान सांपों में मेडुसा अपनी तरह के सबसे कीमती सांप थे। उनकी पेट्रीफिकेशन क्षमताओं के कारण उन्हें पुनः उत्पन्न करना बेहद कठिन था। और अपनी शक्ति के स्तर के साथ वे शैतान सर्प भगवान की बाईं और दाईं भुजाएँ बनाएँगे। उनकी पूरी जाति में परिपक्व मेडुसा केवल छह गिने गए थे, जिनमें से अंतिम दो क्षेत्र की रक्षा कर रहे थे, जबकि अन्य चार एंड्रोमलियस द्वारा लाए गए थे। लेकिन उन्होंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि ये चार मेडुसे वास्तव में ऐसी संदिग्ध परिस्थितियों में मर जाएँगे। अपने क्रोध में स्वभाव का रूप से उसका सारा क्रोध जंगल के बोआ राजा के विरुद्ध था। ये शत्रुता शत्रु के खून से ही स्पष्ट हो सकती है। इस बार जंगल के बोआ राजा को गलत तरीके से दोषी ठहराया गया और वह इस स्थिति का समाधान निकालने में भी असमर्थ था। ऐसा इसलिए था क्योंकि उन्होंने स्पष्ट रूप से महसूस किया था कि हरे रंग की चमक वायु तत्व से थी, परिणामस्वरूप यह उनके आदमियों से नहीं थी। हालाँकि चूँकि कोई और उसकी मदद कर रहा था, इससे उसके लिए एंड्रोमेलियस द्वारा खुद को खत्म न होने देने का और भी अधिक कारण बन गया। इसके अलावा चार मेडुसा का खतरा खत्म हो जाने से उस पर दबाव काफी हद तक कम हो गया। संयम के इस समय ने उन्हें अपनी अधिकांश आध्यात्मिक ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने की अनुमति दी और अब एंड्रोमलियस के खिलाफ मौत की लड़ाई में उभरने का समय आ गया था। चार डरी हुई जेलीफिश को पहले ही लॉन्ग हाओचेन के इटर्नल मेलोडी में स्थानांतरित कर दिया गया था। यदि उसने पहले जैसा अच्छा मौका नहीं लिया तो लॉन्ग हाओचेन वास्तव में वह नहीं होगा। मेडुसा बहनों में निश्चित रूप से अच्छी धारणा थी, जिसे उनकी बंद आँखों से भी अपने परिवेश को महसूस करने की क्षमता से देखा जा सकता था। यदि उनके पास अच्छी धारणा नहीं थी तो वे अपनी दृष्टि के बिना दुश्मनों को निशाना बनाने में कैसे सक्षम हो सकते थे? इस कारण से लॉन्ग हाओचेन ने मेडुसस को रोकने का अपना लक्ष्य जारी रखा, लेकिन स्वयं इसकी देखभाल नहीं की। अपनी मूल योजनाओं में वह चाहता था कि वांग युवान युवान उन्हें खत्म कर दे, क्योंकि स्पेस गेट स्पिरिट स्टोव का तत्काल टेलीपोर्टेशन निस्संदेह मेडुसस को मारने के लिए सबसे अनुकूलनीय विकल्प था। हालाँकि लॉन्ग हाओचेन अभी भी इस तथ्य से परेशान था कि वांग युवान युवान खेती के केवल छठे चरण पर था। हालाँकि उसे प्राचीन मार्शल तकनीकों पर भी पकड़ थी, फिर भी अकेले चार मेडुसे का सामना करना जोखिम भरा था। जब लॉन्ग हाओचेन इस बात पर विचार कर रहे थे कि वांग युवान युवान के साथ किसे जाना चाहिए, जंगल के बोआ राजा ने उनके लिए एक महान अवसर बनाया। दसवां गार्ड संत फिर से युद्ध के मैदान में प्रकट हुआ और बिना किसी देरी के पवन नृत्य का प्रदर्शन किया। इसके बाद चारों जेलीफिश अपने ही जाल में फंस गईं और अंततः अपनी ही पेट्रिफिकेशन किरणों से मारी गईं।
चार जेलीफिश को शांति से निपटाने में कामयाब होने के बाद लॉन्ग हाओचेन ने निस्संदेह बड़ी शांति के साथ सांस ली। वे जंगल के बोआ राजा की तरह नहीं थे जो अपने फर के लबादों से पेट्रिफिकेशन लाइटनिंग समस्या को हल कर सकते थे। चूँकि इससे बाद में कुछ समस्याएँ ठीक हो गईं, इससे जंगल के राजा बोआ को भी बड़ी परेशानी से राहत मिल गई। असुविधाजनक इन दो महान शक्तियों के बीच टकराव स्पष्ट रूप से उच्च गति तक पहुँच जाएगा, जिसने लॉन्ग हाओचेन को और भी अधिक चिंताओं से मुक्त कर दिया। एक बार फिर घने कोहरे में पीछे हटते हुए उसने शैतान सर्प कुलीनों को नष्ट करने के लिए लौटने से पहले दसवें सेंट गार्ड से प्रार्थना की। लेकिन एंड्रोमलियस द्वारा पकड़े जाने से बचने के लिए लॉन्ग हाओचेन ने अभी भी बहुत अधिक आत्मनियंत्रण दिखाया, अपनी हल्की विशेषता पर सबसे बड़ी सीमा तक संयम बरता और दुश्मन को मारने के इरादे से केवल तलवार पर भरोसा किया। उसकी शक्तिशाली इंद्रियों ने उसे धुंध में देखने की अनुमति दी जैसे कि वहाँ कुछ भी नहीं था, और उसके बाद शैतान सांपों की लगातार चीखें सुनाई दी। उसी समय उन्होंने जानबूझकर फॉरेस्ट बोआ से परहेज किया और दोनों पक्ष जो मूल रूप से सहयोगी नहीं थे, हमले में समान रूप से मेल खाते रहे। निस्संदेह लॉन्ग हाओचेन शैतान सर्प अभिजात वर्ग को दलदल में निगलने के लिए अपने हाथों में नहीं छोड़ेगा। ये कम से कम पाँचवें चरण के शैतान सांप थे और उनकी लाशें और आंतरिक गोलियाँ बड़ी कीमत पर बिकी। ब्रदर हैज ड्रग्स निश्चित रूप से इसकी सराहना करेंगे। हालाँकि ये शैतान सांप अपने कबीले के बीच कुलीन थे। घात लगाए जाने पर थोड़े समय की घबराहट के बाद कुछ शैतान सांप अपने नेताओं के रूप में कार्य करते हुए बार बार ज़ोर से फुफकारते रहे ताकि उन्हें ध्वनि के साथ मार्गदर्शन किया जा सके और अन्य शैतान सांपों को फिर से इकट्ठा होने के लिए बुलाया जा सके। इस प्रकार स्पष्ट दृष्टि रेखा के बिना भी दर्जनों घायल फॉरेस्ट बोआ अभी भी उनके लिए ज्यादा खतरा नहीं होंगे। लॉन्ग हाओचेन केवल बाहर के कुछ शैतान सांपों को घायल करने और मारने में सक्षम हो सका और उसने लापरवाही से पास आने की हिम्मत नहीं की। इतने सारे शैतान सर्प शक्तियों का एक समूह के रूप में उस पर हमला करना काफी भयानक होगा और वह अपनी महत्वपूर्ण युद्ध शक्ति का अधिक उपभोग नहीं कर सका, क्योंकि बाद में एक युद्ध उसका इंतजार कर रहा था। शैतान सर्प देवता एंड्रोमेलियस अब अपने ही कुल के लोगों की देखभाल करने में असमर्थ था, क्योंकि उसके लिए वर्तमान में जंगल के बोआ राजा को मारने से ज्यादा महत्वपूर्ण कुछ भी नहीं था। इससे उसे अपनी खेती बढ़ाने में मदद मिलेगी, जिससे उसे नौवें चरण में आगे बढ़ने का अच्छा मौका मिलेगा। उनकी नज़र में जंगल का बोआ राजा सर्वोत्तम संभव टॉनिक था। जंगल का बोआ राजा खुद को इतनी आसानी से खत्म नहीं होने देगा। उसका विशाल शरीर जेड चमक से चमक उठा और यद्यपि एंड्रोमलियस के हमलों से उसके शरीर पर घाव होते रहे, उसकी विशाल जीवन शक्ति उसका सबसे अच्छा समर्थन थी। लगातार घूमते हुए उसने एंड्रोमलियस के शरीर को मोड़ने का प्रयास किया, जबकि उसे बार बार काटने के लिए अपना विशाल मुँह खोला, जिससे उसे और अधिक सावधानी से आगे बढ़ने के लिए मजबूर होना पड़ा। दरअसल दानव देव स्तंभ के अस्तित्व के बावजूद एंड्रोमेलियस का सामना करते समय जंगल के बोआ राजा को इतना नुकसान नहीं होना चाहिए। हालाँकि फॉरेस्ट बोआस के पास वास्तव में शक्तिशाली क्षमताएँ नहीं थीं, फिर भी उनके पास उसी श्रेणी के अन्य जादुई जानवरों से कहीं अधिक विशाल जीवन शक्ति थी।
भले ही किसी के शरीर को टुकड़ों में काट दिया जाए, ज़रूरी नहीं कि वे इससे घातक रूप से घायल हों। ये सिर्फ़ इतना था कि पहले उसकी आंतरिक गोली से दानव देवता स्तंभ पर बमबारी करने से वन बोआ राजा को एक बड़ा नुकसान हुआ, जिससे उसका दिल घायल हो गया, जिससे उसके लिए ऐसी नुकसानदेह स्थिति पैदा हो गई। एंड्रोमेलियस गहरे लाल रंग की चमक से ढका हुआ था। यद्यपि रूपांतरित दानव देवता के बाद उनका व्यक्तित्व विशाल हो गया, फिर भी वे फुर्तीले बने रहे और इसके साथ ही उसके हाथों में मौजूद दोहरे भाले उठते और गिरते रहे, जिससे फॉरेस्ट बोआ किंग को एक बार में अपनी पूरी ताकत का उपयोग करने का कोई मौका नहीं मिला। फॉरेस्ट बोआ किंग की चालाकी कुछ ऐसी थी जिसने उसे एक बार नहीं, बल्कि दो बार परेशान किया। इन दो महान शक्तियों के बीच टकराव से गहरे हरे रंग का खून लगातार टपक रहा था। वन बोआ राजा स्पष्ट रूप से कमज़ोर हो गया था और दानव देव स्तंभ के समर्थन के साथ एंड्रोमेलियस की अंधेरे आध्यात्मिक ऊर्जा अटूट लग रही थी। उनके सर्प भालों पर दस मीटर लंबी गहरी लाल ज्वालाएँ बिखरी हुई थीं। जंगल के विशाल बोआ राजा को चोट पहुँचाने के लिए उसने सबसे सीधे और बर्बर तरीकों का इस्तेमाल किया। अंततः जंगल के बोआ राजा का शरीर विरोध करने में असमर्थ हो गया और उसने अचानक क्रोध की चीख निकाली, एक बार फिर से हरे रंग की चमक उगल दी। इसी के इंतज़ार में एंड्रोमेलियस अब तक काफ़ी तनाव में था। प्रकाश की लाल काली चमक के साथ उसका शरीर आधारहीन रूप से गायब हो गया और उसके दानव देवता स्तंभ के पीछे दिखाई देने लगा। इसमें कोई शक नहीं कि वह इसी का इंतज़ार कर रहे थे। जिस क्षण फॉरेस्ट बोआ किंग की आंतरिक गोली ने एक बार फिर से राक्षस देव स्तंभ को कुचल दिया, उसकी जीत निश्चित हो गई। हालाँकि, जिस तरह एंड्रोमलियस ने जंगल के बोआ राजा के खिलाफ साजिश रचना जारी रखा, उसी तरह जंगल के बोआ राजा ने भी उसके खिलाफ साजिश रची। वह गहरे हरे रंग की रोशनी केवल एक मीटर आगे बढ़ी, फिर से निगलने से पहले वास्तव में उसे फायर किए बिना। फिर जंगल के राजा बोआ का विशाल शरीर सीधे दलदल में डूब गया। दलदल, ये जंगल के बोआ राजा का वास्तविक क्षेत्र था। फॉरेस्ट बोआ किंग ने पहले ऐसा क्यों नहीं किया? इसका कारण यह नहीं था कि वह ऐसा नहीं करना चाहता था, बल्कि इसलिए कि उसने ऐसा करने की हिम्मत नहीं की। उसका शरीर कितना विशाल था, भले ही उसकी ताकत और भी अधिक थी, दलदल में प्रवेश करने में समय लगेगा और वह कम समय एंड्रोमलियस को गंभीर नुकसान पहुँचाने के लिए पर्याप्त था। तो इस बार एंड्रोमेलियस ही मूर्ख निकला। हमले से बचने के लिए अपने दानव देवता स्तंभ के किनारे टेलीपोर्ट करने की तत्काल वापसी क्षमता पर भरोसा करते हुए उसने वन बोआ राजा को दलदल में भागने के लिए पर्याप्त समय दिया। और इसके अलावा दानव देव स्तंभ की टेलीपोर्टेशन क्षमता किसी की इच्छानुसार उपयोग करने योग्य नहीं है। प्रत्येक उपयोग के बाद इसे दोबारा उपयोग करने से पहले लंबे समय तक इंतजार करना होगा। ये टेलीपोर्टेशन स्वयं एंड्रोमेलियस का कौशल नहीं है, परिणामस्वरूप इसका उपयोग केवल एक निश्चित सीमा के भीतर ही किया जा सकता है।
अन्यथा, यदि दान व देवता किसी घात के लिए टेलीपोर्ट करने में सक्षम होते तो मानवता बहुत पहले ही वश में हो गई होती। इस बार एंड्रोमेलियस की नाक एक तरफा कोण पर मुड़ गई और उसका उत्तर अभी भी बहुत देर से समाप्त हुआ था। फॉरेस्ट बोआ किंग पहले से ही दलदल में वापस आ गया था और अपना रोष प्रकट करने के लिए वह बस इतना कर सकता था कि फॉरेस्ट बोआ किंग को परोक्ष रूप से कुछ चोट पहुँचाने की आशा से अपनी पूरी ताकत से दलदल पर हमला कर दे। गाद में वन बोआ राजा पानी में मछली की तरह था और उसकी उपस्थिति के निशान तुरंत गायब हो गए। ये दोनों शक्तियाँ एक दूसरे के खिलाफ लड़ रही थीं और षड्यंत्र रच रही थीं और प्रत्येक पक्ष की रणनीति के साथ ये कहा जा सकता था कि उनमें से कोई भी पूरी तरह से दूसरे से आगे निकलने में कामयाब नहीं हुआ। एंड्रोमेलियस भी अत्यंत बोधगम्य था। अपने प्रतिद्वंद्वी को गायब होते देख उसकी मज़बूत पूंछ तुरंत राक्षस देव स्तंभ के सामने फेंक दी गई और दलदली क्षेत्र को छोड़ने के लिए खुद उसके शीर्ष पर चढ़ना शुरू कर दिया। केवल दानव देव स्तंभ पर भरोसा करते हुए उसकी ताकत अपनी सबसे बड़ी ऊंचाई पर प्रदर्शित हुई, जबकि जंगल का बोआ राजा बहुत कमज़ोर हो गया था। दुश्मन की नज़रों से ओझल होने के बाद उसने अधिक विश्वसनीय विकल्प चुना और वास्तव में खुद को बहत्तर राक्षस देवताओं में से एक साबित किया। अध्याय 440 चालाकी और आपसी विनाश भाग एक। फॉरेस्ट बोआ किंग ने अवसर की प्रतीक्षा में एक बार फिर हमला करने की पहल नहीं दिखाई। वह समय जब वे पूरे मन से लड़ रहे थे, स्पष्ट रूप से बीत गया। आत्मा की ऊर्जा के शक्तिशाली उतार चढ़ाव हवा में प्रसारित हुए और वे दोनों जानते थे कि उनका प्रतिद्वंद्वी उन्हें देख रहा है, लेकिन किसी ने भी हिलने की हिम्मत नहीं की। उसकी ताकत के स्तर पर ऐसे मामलों में जहाँ कोई गंभीर रूप से घायल हो, स्थिति को बदलना बहुत मुश्किल होगा। जंगल के बोआ राजा ने पहले ही अपने जीवन को खतरे में डाल दिया था और यदि उसने एंड्रोमेलियस को धोखा नहीं दिया होता तो संभवतः उसे मौत के घाट उतार दिया गया होता। एंड्रोमेलियस का मस्तिष्क तेज़ी से काम कर रहा था और उसकी इंद्रियाँ फैल गईं। अपने सांप के भाले को ज़मीन की ओर इंगित करते हुए उसने आराम करने की हिम्मत नहीं की। हालाँकि उसे जल्द ही एक अवसर मिल गया। अब जंगल के बोआ राजा का शरीर दलदल में गायब हो गया। वह गुफा जो पहले बंद थी वह उसकी दृष्टि में दिखाई देने लगी। मानवीय दृष्टिकोण से ये गुफा बहुत बड़ी मानी जा सकती है, लेकिन जंगल के बोआ राजा या रूपांतरित दानव देवता एंड्रोमेलियस के लिए ये बहुत चौड़ी नहीं थी। इसका व्यास लगभग 30 मीटर था। गुफा दलदल से बाहर तक फैली लताओं से घिरी हुई थी। गुफा के अंदर धुंधली सी चमक दिखाई दे रही थी। निस्संदेह जीवन किसी भी खजाने से अधिक कीमती है और घातक धमकी मिलने के बाद जंगल के बोआ राजा को इस गुफा की रक्षा छोड़नी पड़ी। एंड्रोमेलियस के चेहरे पर एक ठंडी मुस्कान आ गई। तो क्या आप छिपना चाहते हैं? ठीक है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपने वह गुफा छोड़ी है। इस गुफा के अंदर का खजाना मूल रूप से एंड्रोमेलियस का पहला लक्ष्य था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह जंगल के बोआ राजा को मार सकता था या इस खजाने की खोज कर सकता था, अंतिम परिणाम अच्छा था। कम से कम इसके परिणामस्वरूप यात्रा बर्बाद नहीं हुई। अपना लक्ष्य तय करने के बाद एंड्रोमेलियस बिना जल्दबाजी के आगे बढ़ गया। अपने आप को अपने दानव देव स्तंभ से जोड़कर वह सांस लेता रहा।
उस खंभे से कुछ चमकदार काली किरणें निकलने लगीं, जो उसके पेट में समा गईं। इससे उनका प्रभावशाली कद लगातार बढ़ता गया और उन्होंने पहले खर्च की गई ऊर्जा को आश्चर्यजनक गति से पुनः प्राप्त कर लिया। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई क्या कह सकता है। इस दानव देवता स्तंभ के करीब रहने वाले दानव देवता को अभी भी सभी में अंतिम स्थान दिया गया था, लेकिन उनके समर्थन से वह अभी भी उम्मीदों के विपरीत दसवें चरण के वन बोआ राजा को दबाने में कामयाब रहे। एक विशाल शरीर मुड़ने लगा और उसकी पीठ पर बड़े काले पंखों का एक जोड़ा खुल गया, जिससे गहरा लाल रंग का कुछ चमक रहा था। उस पर किसी प्रकार की स्पंदित गहरे लाल रंग की नसें स्पष्ट रूप से देखी जा सकती थीं, क्योंकि एंड्रोमलियस की साँसें जारी थीं। ये देखकर कि वह अपनी चरम अवस्था में लौटने के कगार पर था, एंड्रोमेलियस अंततः चला गया। उसका मुड़ा हुआ शरीर अचानक बाहर निकल गया, गहरे लाल रंग की रोशनी के बोल्ट की तरह गुफा में चला गया। उसने अपने खंभे से दिया गुफा तक राक्षस की दूरी दो या तीन सौ मीटर के करीब थी, लेकिन उसकी ताकत और गति को देखते हुए और उसकी पीठ पर पंखों की सहायता से वह लगभग तुरंत ही पहुँच गया। दुश्मन को बाहर आने के लिए चारे के रूप में हमला करना, ये उसकी साजिश थी। जंगल के बोआ राजा के पास इस योजना को छोड़ने के अलावा कोई विकल्प नहीं था, जब तक कि वह इस गुफा के अंदर के खजाने को छोड़ने के लिए सहमत नहीं हो जाता। लेकिन बहुत स्पष्ट रूप से जंगल का बोआ राजा उसे जाने देने को तैयार नहीं था। एंड्रोमेलियस की गुफा में पहुँचने से ठीक पहले दलदल से एक तीव्र हरे रंग की रोशनी उठी, जो दलदल के साथ मिलकर गहरे हरे रंग का रंग बन गई। ये संचित आध्यात्मिक ऊर्जा थी, जिसने अप्रत्याशित रूप से ठोस रूप दिखाया। उस गुफा की चीज के लिए जंगल का बोआ राजा अपनी पूरी कोशिश कर रहा था, क्योंकि उस गुफा के अंदर की चीज उसकी नज़र में बहुत महत्वपूर्ण थी। चूँकि एंड्रोमलियस ने कार्य करने का साहस किया, इसलिए उसने स्पष्ट रूप से बहुत पहले ही अपनी तैयारी कर ली थी। वह हरा काला प्रक्षेप्य वास्तव में फॉरेस्ट बोआकिन की आंतरिक गोली थी, जिसे उसकी पूरी ताकत से दागा गया था। जैसे ही इसे उगल दिया गया, वन बोआ किंग का मुखिया भी दलदल से बाहर आ गया। आगे एक अजीब दृश्य घटित हुआ। आश्चर्यजनक रूप से एंड्रोमेलियस ने उस गोली को नजरअंदाज कर दिया और अपने दो भाले लहराए और उन्हें जंगल के राजा बोआ में घोंप दिया। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जंगल का बोआ राजा कितना चालाक था, वह एंड्रोमेलियस से यह उम्मीद नहीं कर सकता था कि वह उसे इतनी लापरवाही से उलझाने की हिम्मत करेगा। उसकी मूल योजना एंड्रोमेलियस को डराने और भागने के लिए उसे दूर धकेलने की थी। दसवें चरण के जादुई जानवर की आंतरिक गोली, क्या ये कुछ ऐसा है जिसका विरोध करना इतना आसान हो सकता है? अचल दानव देवता स्तंभ एक तरफ, अगर यह एंड्रोमेलियस पर उतरा तो यह उसके लिए घातक होगा। हालाँकि ये सब बहुत जल्दी हुआ और भले ही फॉरेस्ट बोआकिंग अपना हमला बदलना चाहता हो, लेकिन इस बिंदु पर यह पहले से ही असंभव था। बूम! अरे! क्रोध की दहाड़ें सुनाई देने के साथ ही एक भीषण विस्फोट हुआ।
उनका मूल जंगल के बोआ राजा का आंतरिक गोली हमला था। उस शक्तिशाली आंतरिक गोली ने सर्प दानव देवता डेविल एंड्रोमेलियस की छाती को कुचल दिया, जिससे एक हिंसक विस्फोट हुआ जिसने उसकी पूरी छाती को टुकड़े टुकड़े कर दिया और घाव के चारों ओर दो मीटर से अधिक व्यास का एक छेद बना दिया। लेकिन जंगल का बोआ राजा कुछ भी बेहतर नहीं कर पाया। चूँकि एंड्रोमेलियस ने एक ही बार में सब कुछ दांव पर लगा दिया था, इसलिए उसके सांप के भाले ने उसके सिर को भेदने की बजाय उसकी आँखों पर एक भेदी प्रहार किया। सभी दिशाओं में लाल तरल पदार्थ के साथ गहरा हरा रक्त बह रहा था। मछली की सघन गंध तुरंत चारों ओर फैल गई। एक आपसी विनाश नहीं, साजिशों की प्रतियोगिता में अंतिम विजेता फिर भी एंड्रोमेलियस ही रहा। अपनी छाती छिदवाने के बाद एंड्रोमेलियस दलदल में गिर गया, लेकिन उसका विशाल शरीर जल्दी ही दानव देव स्तंभ की दिशा में उड़ते हुए गहरे लाल प्रकाश के अनगिनत छींटों में बदल गया। एंड्रोमेलियस, जो मूल रूप से पांच मीटर लंबा था, अब जंगल के राजा बोआ के दूसरी ओर दिखाई देता है और फॉरेस्ट बोआ किंग के सिर को छेदने वाले दो भाले धीरे धीरे आकार में कम होते गए। अवतरित दानव भगवान दानव देव स्तंभ द्वारा लाई गई एक शक्तिशाली क्षमता थी। और ये दृश्य लॉन्ग हाओचेन ने स्पष्ट रूप से देखा, जो अपने युद्ध क्षेत्र के किनारे पर वापस आ गया था। वह मदद नहीं कर सका, लेकिन एक को बाहर निकाल दिया। मैं घटनास्थल पर सांस लेता हूँ। यदि उसने इसे व्यक्तिगत रूप से नहीं देखा होता तो वह कल्पना भी नहीं कर पाता कि एंड्रोमेलियस के पास वास्तव में इतनी शक्तिशाली क्षमता आरक्षित थी। खुद को चारे के रूप में इस्तेमाल करना और जब दुश्मन को यकीन हो गया कि वे ही चारा है, तब घातक हमला करना। एंड्रोमेलियस की योजना अपेक्षा के अनुरूप रही और जंगल का बोआ राजा अंततः मर गया। हालाँकि एंड्रोमेलियस भी बहुत अच्छा नहीं कर रहा था। उसकी गुहाओं से रक्त लाल रक्त बहता रहा और उसका मूल रूप से भयावह स्वरूप और अधिक भयावह हो गया। ये सब बहुत तेजी से हुआ और किसी ने भी यह अनुमान नहीं लगाया था कि इसका निष्कर्ष इस तरह निकलेगा। हालाँकि लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई थी और जंगल का बोआ राजा सिर पर घातक चोट लगने के कारण उन्मत्त हो गया और तुरंत दलदल के विस्तृत विस्तार की दिशा में निकल पड़ा। आध्यात्मिक ऊर्जा के भयानक उतार चढ़ाव तुरंत आश्चर्यजनक गति से भड़क उठे, जैसे एक ही बार में सैकड़ों जादुई तोपें दागी गईं। लॉन्ग हाओचेन ने वहाँ खड़े होने की हिम्मत नहीं की और जल्दी से दसवें सेंट गार्ड को वहाँ से दूर ले गया। दसवें कदम के जादुई जानवर की आखिरी लड़ाई भयानक थी। एंड्रोमलियस ने हवा में जाकर अपने पंख फड़फड़ाए। अप्रत्याशित रूप से उसने काले लबादे में ढककर और अपने खून की एक भी बूंद छोड़े बिना अपनी उपस्थिति को छिपाने की कोशिश की। दरअसल अवतारी दानव भगवान का उपयोग एंड्रोमेलियस के लिए एक गंभीर प्रतिक्रिया लेकर आया। यदि इस कौशल का उपयोग किया जाता है तो रूपांतरित दानव भगवान को थोड़े समय के लिए सील कर दिया जाएगा और दिल में घाव कर दिया जाएगा।
यह उतना सरल नहीं था जितना लॉन्ग हाओचेन ने देखा था, स्पिरिट स्टोव की तरह अधिक शक्ति के साथ एक गंभीर प्रतिक्रिया हुई। विकल्प को देखते हुए एंड्रोमेलियस इस ट्रैप कार्ड का उपयोग नहीं करना चाहता था, लेकिन उसके पास कोई विकल्प नहीं था। यदि वह सुरक्षित मोड में चला जाता तो ये गंभीर रूप से घायल जंगल के राजा बोआ को डरा देता, जो खजाना अंदर छोड़ देता। लेकिन वह जंगल के राजा बोआ जैसे महान टॉनिक को छोड़ने को तैयार नहीं था जो ये काम कर सकता था। इस कारण से वह वन बोआ राजा को दूर जाने का मौका भी नहीं देना चाहता था और केवल घातक प्रहार करने के लिए खुद को चारे के रूप में इस्तेमाल कर सकता था। जंगल के बोआ राजा की उन्मत्त लड़ाई एक चौथाई घंटे से अधिक समय तक चली, लेकिन एंड्रोमेलियस का ये तैयार झटका बहुत शक्तिशाली था। किसी भी जादुई जानवर के लिए यदि उसके मस्तिष्क को अंधेरे आध्यात्मिक ऊर्जा द्वारा छेद दिया गया हो और नष्ट कर दिया गया हो तो जीवित रहना मुश्किल होगा। इस गंभीर चोट के साथ फॉरेस्ट बोआ किंग की विशाल जीवन शक्ति बिना किसी विकल्प के खत्म हो रही थी। एंड्रोमेलियस वास्तव में किसी भी अन्य चीज के बारे में जरा भी चिंतित नहीं था। इस बार उनकी क्षति विनाशकारी थी। चार मेडुसा मारे गए, फिर भी राक्षस देवताओं के शीर्ष अड़तालीस में कम से कम एक स्थान प्राप्त करने के बाद उसका दिल जलने लगा। इसके अलावा उसे अभी भी नहीं पता था कि जंगल का बोआ राजा किस खजाने की रक्षा कर रहा था। जंगल के बोआ राजा को उससे इतना लगाव रखने के लिए उसे असाधारण होना होगा। उसके बारे में सोचते सोचते एंड्रोमेलियस का शरीर उत्तेजना से ऐंठने लगा। अंततः जंगल के बोआ राजा की लड़ाई कमजोर हो गई और यहाँ तक कि उसकी आंतरिक गोली भी निगलने के बजाय दलदल में गिर गई। उनकी विशाल जीवन शक्ति पहले से ही लगभग अस्तित्वहीन थी। एंड्रोमेलियस ने अपनी साँसें शिथिल कर ली, एक असहनीय तीव्र जिज्ञासा उसमें भर गई। फॉरेस्ट बोआ किंग की आभा से रहित आंतरिक गोली को देखकर वह असमर्थ था और इसे भरकर परमानंद को नियंत्रित करे। उसकी पीठ के पंख मुरझा गए और तेजी से वे दलदल के पास पहुँचे। एंड्रोमेलियस अभी भी अपने आखिरी झटके के बारे में बहुत आत्मविश्वास से भरा हुआ था और उसे अपनी धारणा पर भी पूरा भरोसा था, यह महसूस करने के कारण कि आंतरिक गोली वास्तव में जंगल के बोआ राजा की आभा से रहित थी। दसवें कदम के जादुई जानवर ने अपनी आंतरिक गोली भी छोड़ दी। वह ऐसा केवल तभी कर सकता था यदि उसकी आत्मा पहले ही इस दुनिया को हमेशा के लिए छोड़ चुकी होती। शांति से दलदल में गिरते हुए एंड्रोमेलियस ने आंतरिक गोली अपने हाथ में पकड़ ली। बेशक उसने जंगल के बोआ राजा की आंतरिक गोली को अवशोषित करने के लिए इस जगह को नहीं चुना। ये चीज बेशक अनमोल थी, लेकिन इसके भीतर संग्रहित आध्यात्मिक ऊर्जा सचमुच बहुत बड़ी थी। कार्रवाई का सबसे अच्छा तरीका उसकी अंतिम बाधा को तोड़ने के लिए, उसे अवशोषित करने के लिए समय निकालने से पहले सुरक्षित रूप से वापस लौटना था। आंतरिक गोली को अपने हाथ में रखकर और यह सत्यापित करते हुए कि फॉरेस्ट बोआ किंग की आभा का कोई निशान नहीं बचा है, शैतान सर्प एंड्रोमेलियस ने अंततः अपनी सतर्कता ढीली कर दी। इतने लंबे समय के बाद आखिरकार उन्होंने अपना लक्ष्य हासिल कर लिया।
इससे उनका परमानंद ऐसा था जिसकी कोई कल्पना भी कर सकता है। हालाँकि, वास्तव में उसके लिए जश्न मनाना बहुत जल्दी था। जैसे ही उसने अपना पहरा हल्का किया, वन बोआ राजा, जो जीवन से रहित लग रहा था, अचानक चला गया। वह पहले से ही खून से लथपथ सिर अचानक एक तरफ चला गया और एंड्रोमलियस की पीठ पर जोरदार निशाना साधा।